नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश रामादित्य स्वागत करता हूं आपका Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। दोस्तों, जैसा कि मैं cgtet के तहत आपको साइंस पढ़ा रहा हूं और आज हमारा विषय रहेगा लाइट अर्थात प्रकाश। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये जो प्रकाश है जिसके कारण हम और आप देख पाते हैं, प्रकाश के कारण ये जो फेनोमेना अर्थात विश्व में जितने भी प्राणी हैं, ये जो देखने की क्रिया है ये किसके कारण होती है? प्रकाश के कारण। अंधकार होता तो इसका ये मतलब इस प्रकार से देखना संभव भी नहीं हो पाता। तो ध्यान रखिएगा, प्रकाश के सबसे प्राथमिक स्रोत और ऊर्जा के सबसे प्राथमिक सोर्स के रूप में हम सन अर्थात तो सूर्य को लेते हैं। तो सूर्य के माध्यम से ही ये जो प्रकाश है प्राथमिक रूप से हमको और आपको प्राप्त होता है। हमने फिर बाद में बहुत सारे साधन विकसित कर लिए, बल्ब बना लिए, एलईडी बना लिए, हैलोजन बना लिए, टॉर्च बना लिया, ठीक है, गाड़ी में हेडलैम्प्स चल रहे हैं, ठीक है, हमारे यहाँ स्टूडियो में भी यहाँ पर बहुत सारे लाइट्स हैं जिसके कारण ये बंद कमरे में भी आप मुझको देख सकते हैं, या कैमरे में मैं आ रहा हूं, अगर यही लाइट चला जाए तो कैमरे में मैं नहीं दिखूंगा। इसका तात्पर्य ये हो गया कि हम इनक्लोज्ड वे पे अर्थात ठीक है, हमने प्रकाश को कृत्रिम साधन के रूप से बनाना हमने प्रारंभ कर दिया। तो प्रकाश की इसी उपयोगिता के कारण ध्यान रखिएगा, ये चैप्टर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए बिना विलंब किए हम चलते हैं और ये देखते हैं कि प्रकाश के बारे में सबसे पहली बार जो प्रारंभिक विद्वान थे इनका क्या मत था। जैसे कि यहां पर देख रहे होंगे प्लेटो, प्लेटो जो कि हम इनको हम हर विज्ञान में पढ़ते हैं, अरस्तु, ये जो प्लेटो और अरस्तु हैं ये जीव विज्ञान में भी इनकी विचारधारा आती है, राजनीति में ऑलरेडी आती है। हम फिजिक्स पढ़ रहे हैं, ये जो लाइट है या लाइट ऑप्टिक्स है, ध्यान रखिएगा ये जो चैप्टर है ये फिजिक्स का चैप्टर है और साइंस के अंतर्गत समझिए इनका भी एक प्रमुख रूप से योगदान था। तो यहाँ पर प्लेटो ने क्या कहा था? प्लेटो ने यह कहा था अपने समय में कि हमारे नेत्र से, ध्यान रखिएगा, इन्होंने कहा था कि हमारे नेत्र में ही कुछ ऐसा चीज है, ठीक, हमारे नेत्र से ही से कुछ ऐसा निकलता है, कुछ निकलता है। ध्यान रखिएगा क्या निकलता है, कैसे निकलता है, इसके बारे में इन्होंने नहीं बता पाया। इन्होंने कहा कि हमारे नेत्र से कुछ निकलता है जिसके कारण हम देख पा रहे हैं। जैसे कि मैं इस कैमरे को देख रहा हूं, यानी मैंने मेरे नेत्र से कुछ ऐसा चीज निकल रहा है जिसके कारण मैं उसको देख रहा हूं। किसने कहा था? प्लेटो ने कहा था। Then after आए अरस्तु। अरस्तु ने कहा हमारे जो नेत्र है और ये जो वस्तु है, ध्यान रखिएगा नेत्र और वस्तु यानी आई एंड ऑब्जेक्ट, इन दोनों के बीच में कुछ माध्यम है। क्या है? कुछ माध्यम है जिसकी वजह से हम इस वस्तु को देख पा रहे हैं। लेकिन क्या माध्यम है इसके बारे में इन्होंने डिक्टेट नहीं किया, बस इन्होंने यह बताया कि आंख और वस्तु के बीच में कुछ है। न्यूटन का कथन देख लेते हैं। न्यूटन महोदय ने क्या कहा था?
न्यूटन ने यह कहा था कि इन्होंने कहा कि जो प्रकाश होती है, समझिएगा प्रकाश, ये जो प्रकाश होती है ये कण के समान होती है, पार्टिकल के समान होती है। ठीक है, कैसे होती है? पार्टिकल के समान होती है या पार्टिकल्स का है प्लूरल में, कैसा? पार्टिकल्स के समान होती है, कण के समान होती है। इसके बाद आए हाइगेन। हाइगेन ने प्रकाश को किस रूप में समझाया? तरंग के रूप में। इन्होंने कहा कि ठीक है, प्रकाश जो होती है वो तरंग के समान होती है, वेव के समान होती है। कैसा होती है? वेव के समान। आया समझ में? अब आइए अगला पॉइंट है मैक्सवेल। मैक्सवेल ने कहा, एक स्टेप आगे लेके गए, इन्होंने तरंग के सिद्धांत की ही व्याख्या किया और इन्होंने कहा कि जो प्रकाश होता है वो विद्युत चुंबकीय तरंग के माध्यम से या विद्युत चुंबकीय तरंग की तरह होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है। चलिए विद्युत चुंबकीय तरंग की बात किया किन्होंने? मैक्सवेल ने। विद्युत चुंबकीय, विद्युत चुंबकीय तरंग, ध्यान रखिएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ये किसने कहा? मैक्सवेल ने कहा। ठीक है, किसी को ये नहीं समझ में आ रहा होगा। चलिए प्लांक और आइंस्टाइन, प्लांक और आइंस्टाइन ने, इन दोनों ने सारे सिद्धांत को देखा और इन्होंने कहा भाई बढ़िया बात है, ठीक है, हम समझ रहे हैं कि प्रकाश जो है कण के समान भी होता है, चलिए तरंग के समान होता है, विद्युत चुंबक के समान, लेकिन ये सबसे ज्यादा प्रभावित थे न्यूटन के कण के सिद्धांत से। और इन्होंने कहा कि प्रकाश जो होता है ये फोटोन से बना होता है, फोटोन, तो फोटोन थ्योरी इन्होंने दिया। कौन सा थ्योरी? फोटोन थ्योरी। कहने का तात्पर्य है कि विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने मतों को यहां पर रखा और अलग-अलग माध्यम से अलग-अलग तरीके से प्रकाश को परिभाषित किया। तो मैं आपको बता दूं, प्रकाश का ड्यूल नेचर होता है, द्वैध प्रकृति होता है, जिसको हम आगे पढ़ेंगे। प्रकाश जो है कण के भी समान होता है और प्रकाश के कुछ गुण होते हैं जो तरंग के समान होता है। चलिए फिलहाल आप यहां पर यह देख लीजिए कि प्लेटो, अरस्तु, न्यूटन, हाइगेंस, मैक्सवेल, प्लांक तथा आइंस्टीन के क्या क्या विचार थे, किसके माध्यम में, या कहना चाहिए आपके प्रकाश के संबंध में। चलिए अब हम देखते हैं आगे, और आगे में हम प्रकाश के संबंध में इनका सबसे इंपॉर्टेंट चीज अर्थात प्रकाश का डिफिनेशन देख लेते हैं। तो समझिएगा प्रकाश है क्या। तो प्रकाश एक ऐसा चीज है, ठीक है, जिसके माध्यम से हमको क्या होता है, चीजें दिखाई देती है। क्या होता है? चीजें दिखाई देती है। अब आप समझिएगा प्राइमरी चीज, ठीक है, चीजें को तो हम जैसे हमने टॉर्च जलाया, हमने क्या देखा, अंधेरे में चीजों को देख लिया। इस अंधेरे कमरे में हमने लाइट जलाया, ठीक, क्या दिख गया, सब सारी वस्तुएं दिख रही है, मैं दिख रहा हूं, कैमरा दिख रहा है, बोर्ड दिख रहा है, ठीक। आप दूसरा देखिएगा, जगत की बात कर रहे हैं, वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, ठीक, अंधेरा था लेकिन सुबह जब हम देखें तो प्रकाश हो गया। क्यों? सूर्य आ गया, तो सूर्य के प्रकाश से क्या हो गया, सभी चीजें दिखने लगी। कहने का तात्पर्य है, ठीक, कि ये जो लाइट है, ये लाइट भी एक प्रकार का एनर्जी है। ध्यान रखिएगा, लाइट कहाँ से आ रहा है? सन से आ रहा है। मान लीजिए प्राइमरी सोर्स सन है, सन से प्रकाश आ रहा है, उसी प्रकाश से हमको उष्मा भी मिल रही है, जो कोई हमने जिस चीज को हमने उष्मा के चैप्टर में पढ़ना पढ़ा था। यहां पर ध्यान रखिएगा, ये प्रकाश और ऊर्जा, कहने का मतलब है प्रकाश ऊर्जा भी हम कहते हैं, एक वर्ड भी आता है प्रकाश ऊर्जा के रूप में भी हम कहते हैं। तो कहने का तात्पर्य है प्रकाश जो है एक प्रकार से ऊर्जा ही है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए टॉर्च आप जला रहे हैं, आप बल्ब जला रहे हैं, तो बल्ब देखते होंगे कुछ समय बाद गर्म हो जाता है। क्या होता है? गर्म हो जाता है। चलिए, उससे अच्छा टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट में एलईडीज आ गए हैं। एलईडीज में यह कहा गया है कि लाइट और अच्छे तरीके से जाएगा और गर्मी कम होगा। तो गर्मी तो हो रहा है, वहां पर भी आप आधे घंटे बाद टच करेंगे तो थोड़ी गर्मी आपको फील होगी। अपेक्षाकृत वहां पर जो है क्या कहना चाहिए, प्रतिरोध कम हो गया है। प्रतिरोध कम होने के वजह से वहां पर गर्मी कम हो गया है नए टेक्नोलॉजी में। लेकिन ध्यान रखिएगा, प्रकाश जो है ये एक प्रकार की ऊर्जा ही है। आइए हम डिफिनेशन में पढ़ते हुए चलते हैं आगे। What is meant by light, प्रकाश क्या है? तो light is a form of energy which help us to see object. अर्थात प्रकाश, प्रकाश क्या है? प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, एक प्रकार की क्या है? ऊर्जा है। और इसी ऊर्जा के माध्यम से हम क्या कर, कर सकते हैं? चीजों को देख सकते हैं। सी, ध्यान रखिएगा, क्या कर सकते हैं? देख सकते हैं। अब समझिएगा, when light falls falls on object it reflects the light and when the reflected lights reach our eyes then we see the object. यहां पर यह बताया गया है कि जब यह प्रकाश जो है चलती है, डायग्राम के माध्यम से बता रहा हूं, अगर किसी ऑब्जेक्ट से ये टकराती है देन स्कैटर्ड हो जाती है। स्कैटर्ड मतलब टकराने के बाद ये प्रकाश जो है सभी तरफ से क्या होता है, इस टाइप से बिखर जाएगा और हम जो है कहीं भी रहेंगे ये वस्तु हमको दिखाई देगा। कहीं भी मतलब ऐसा नहीं कि ठीक है पाँच किलोमीटर दूर में है। कहने का मतलब जैसे ये बोर्ड है मेरे सामने, सामने लाइट आ रहा है, लाइट इसमें टकरा रहा है और रिफ्लेक्ट हो रहा है। मैं वहां भी खड़ा रहूं तो वहां से भी दिखेगा, यहां भी खड़ा हूं तो यहां से भी दिखेगा, क्योंकि ये लाइट को क्या कर दे रहा है, स्कैटर्ड कर दे रहा है, बिखेर दे रहा है, ठीक है, परावर्तित कर दे रहा है। एक हिसाब से बताऊं तो क्या कर रहा है, परावर्तित कर दे रहा है विभिन्न दिशाओं में। इसलिए आप इसी एक ही ऑब्जेक्ट को अलग अलग दिशा से आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो आया समझ में, यानी कि हम किस प्रकार से देखते हैं, हम देखते हैं किस प्रकार से। जैसे कि यहां देखिए, यहां पर एक डॉल है, ठीक है, मान लो अंधेरा कमरा में है ना, तो ये दिखेगा ना, ना लाइट। जैसे हमने लाइट चलाया तो लाइट कहां पर टकराया, इस ऑब्जेक्ट पे, और जैसे इसमें टकराया लाइट, उस लाइट सब तरफ रिफ्लेक्ट हो गया। अब हम यहां खड़े रहे कि सामने खड़े रहे, ठीक, वो हमको दिखेगा। समझ में आ रहा है? ऐसा नहीं कि पीछे खड़े रहें, पीछे में क्या कि उसका पीछे में रहेंगे तो नहीं दिखेगा क्योंकि टॉर्च हमने जलाया। यहां पर भी सेम चीज ध्यान रखिएगा, ये हमको तब दिखेगा, ठीक है, तब दिखेगा जब ये लाइट जलेगा, नहीं तो ये भी अंधेरे के समान रहेगा। कहने का तात्पर्य है, जिस प्रकार आप अपने दैनिक जीवन में ये देखते हैं कि अंधेरे कमरे में कुछ भी चीज दिखाई नहीं देता है, जैसे आप लाइट ऑन करते हैं वो भी आप लाइट के बटन तक कैसे पहुंचते हैं आपको पता होगा, अनुमान के रूप में पहुंचते हैं, दो चार बार टकराते हैं, ठीक है, तब आप पहुंचते हैं। और जैसे ही आप लाइट के बटन को ऑन करते हैं, ठीक, लाइट ऑन होता है, सारी चीजें दिखाई देती है। इसका मतलब जो लाइट है, ट्यूब लाइट है, एलईडी है, वो उसका प्रकाश है सारे और फैल जाता है और सभी वस्तुओं से टकरा के फिर वो आपके आंखों में आता है। तो ये होता है प्रकाश का एक बेसिक फेनोमेना, क्या कि प्रकाश का परावर्तन होता है, जिसके माध्यम से हम और आप चीजों को देख सकते हैं। यहां पर हम तीसरे कैरेक्टर की बात करें, light travels in straight line, यानी जो प्रकाश होता है ये एक सीधी सरल रेखा में गमन करती है। सीधी, ध्यान रखिएगा, सरल रेखा, कौन सी रेखा? सरल रेखा में गमन करती है, रेखा में गमन गमन करती है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, प्रकाश का एक स्पेशल कैरेक्टर है और यही कैरेक्टर आपका क्या बता रहा है, ठीक है, कि प्रकाश जो है कण के समान होता है। यानी कि आप ये जो सीधी सरल रेखा में गण मतलब गमन कर रही है, यही जो है आपको क्या बता रहा है कि प्रकाश जो है कण के समान होता है। जबकि प्रकाश का परावर्तन होता, अपवर्तन होता, ये गुण जो है आपको ये बताता है कि प्रकाश की प्रकृति तरंग के समान है। चलिए यहीं पर मैं उसको चीज को बता भी दे रहा हूं कि प्रकाश का आप क्या देखते हैं, प्रकाश में हम क्या देख रहे हैं, ठीक, पर, परावर्तन देख रहे हैं, परावर्तन, ठीक, साथ ही साथ अपवर्तन भी देख रहे हैं, अपवर्तन जो कि आगे हम पढ़ेंगे, इसका इंट्रोडक्शन यहां दे दे रहा हूं। ये इस बात को बताता है कि प्रका-, प्रकाश की प्रकृति जो है तरंग के समान है, क्योंकि अगर हम प्रकाश को कण के समान मान लें, कैसा मान ले, कण के समान, तो हम परावर्तन और अपवर्तन के जो फेनोमेना है इसको हम नहीं समझ सकते, नहीं समझा सकते हैं। ठीक है, कण के माध्यम से तो हमने समझ गया कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। दूसरा परावर्तन अपवर्तन ये इस प्रकार की चीजों में ही संभव है, संभव है जिसका प्रकृति तरंग के समान है, और इसी से ये सिद्ध होता है कि प्रकाश की प्रवृत्ति क्या है, तरंग, यानी कि प्रकाश जो है कण के साथ साथ तरंग भी है। आइए दूसरा देख लेते हैं या अगला देख लेते हैं। ठीक, एक कॉमन फेनोमेना होता है कि प्रकाश का एक और विशेष गुण होता है कि यह क्या बनाता है, छाया बनाता है, छाया का निर्माण, छाया कहना चाहिए, परछाई का निर्माण करता है। परछाई किस चीज का निर्माण करता है, परछाई का, शैडो का निर्माण करता है। तो आप समझ चुके हैं कि प्रकाश क्या है, प्रकाश एक प्रकार का एनर्जी है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। जैसे कि सनलाइट आ रहा है, उष्मा के बाद वही उष्मा, वो प्रकाश भी आ रहा है, उसी के साथ साथ उष्मा भी है, और उसी लाइट में उष्मा है, ध्यान रखिएगा, उसी लाइट में क्या है, एनर्जी है, उसी लाइट में उष्मा है। और ये उष्मा दो प्रकार के होते हैं, एक होता है हमारा, अच्छा वो उष्मा की बात कर रहे हैं, ठीक, एक होता है हमारा अल्ट्रावायलेट और एक होता है हमारा अवरक्त, ठीक, दो प्रकार के होते हैं, इंफ्रारेड, ठीक है, और एक हमारा अवरक्त, दो चीज, अवरक्त किरण और आपका पराबैंगनी किरण, जिनको हम लोग सामान्य भाषा हिंदी में कहते हैं। लेकिन हमें हमें उस चीज को भी यहाँ पर नहीं पढ़ना है, हमें यहाँ पर तरंग प्रकाशिकी के माध्यम से चीजों को समझना है। तो यहाँ पर आपने ये समझ लिया कि प्रकाश होता क्या है, ठीक है, प्रकाश तो दो चीजें होती है। अब समझ लीजिए कि प्रकाश का एक विशेष गुण हम आपको बता रहे हैं जिसको वर्ण विक्षेपण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण विक्षेपण। और इसी के माध्यम से हमको जो चीज प्राप्त होता है उसको स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट कहते हैं। तो आप छोटा सा हेडिंग दे सकते हैं, वर्ण विक्षेपण, वर्ण विक्षेपण आ रहा है समझ में? ठीक, वर्ण विक्षेपण। जब कभी भी श्वेत प्रकाश को किसी प्रिज्म के माध्यम से गुजारा जाता है, जब कभी भी श्वेत प्रकाश को, ठीक है, किसके माध्यम से? प्रिज्म से गुजारा जाता है, तो सामान्यतः यह देखा जाता है या यह देखा गया है कि वह एक श्वेत प्रकाश सात विभिन्न रंगों में विभक्त हो जाती है। इसे ही प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। यहां पर देखिएगा, यह मान लीजिए सनलाइट है, क्या? सनलाइट, ध्यान रखिएगा यह सनलाइट है, ठीक है, और सनलाइट को हम श्वेत प्रकाश कहते हैं, ध्यान रखिएगा। यही जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से जाके टकराती है तो ये जो है अलग-अलग कलर में विभक्त हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि एक प्रिज्म है, इस प्रिज्म में अलग-अलग रंगों के लिए अलग-अलग अपवर्तनांक है। अपवर्तनांक यानी कि अलग-अलग रंग के तरंगों को ये अलग-अलग प्रकार से मोड़ देती है। इसीलिए जब हम एक पर्दे पे इसका एक हम इमेज देखते हैं तो हमको अलग रंग के सात अलग-अलग रंग दिखाई देते हैं। कितने रंग दिखाई देते हैं? सात रंग। और यही फेनोमेना होता है इंद्रधनुष में, ध्यान रखिएगा, यही वर्ण विक्षेपण का चीज होता है हमारे इंद्रधनुष में। यहीं पर इंद्रधनुष को भी समझ लीजिएगा, बस वहां पर इस प्रिज्म के जगह वर्षा की बूंदें आ जाती है। लेकिन आपका जो रेनबो है, ठीक, that is not dependent upon only one process, ठीक, ध्यान रखिएगा, वो केवल एक चीज पे डिपेंड नहीं रहता है। ऐसा नहीं कि केवल वर्ण विक्षेपण से क्या बन रहा है, ठीक है, आपका इंद्रधनुष बन रहा है, वहां पर आपका अपवर्तन भी आएगा, परावर्तन भी आएगा, साथ ही साथ पूर्ण आंतरिक परिवर्तन, यानी तीन चीजें और होना होता है वहां पर। समझ में आ रहा है? परावर्तन भी होना है, अपवर्तन भी होना है, साथ ही साथ पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये तीनों सिद्धांत भी वहां पर अप्लाई होते हैं। तो सामान्यतः तो पर आपका सामान्य रूप से, ठीक है, वर्ण विक्षेपण जो है वो इंद्रधनुष के रूप में सात रंगों में विभक्ति को दिखाता है, लेकिन उसके साथ साथ और चीजें वहां पर शामिल है। अब समझ लीजिएगा यहां पर, यहां पर आपका अर्थ क्या है, ठीक, यानी ये एक प्रिज्म है, इस प्रिज्म का अपना एक अपवर्तनांक है, ध्यान रखिएगा, अपवर्तन होता है, अपवर्तनांक जिसको कहते हैं, अपवर्तनांक।
अपवर्तनांक, ठीक है, अपवर्तनांक का मतलब होता है, ठीक है, जब कोई भी प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो प्रत्येक प्रकाश की किरण को सीधा सीधा नहीं जाने देती है, कुछ मात्रा में उसको डिफ्लेक्ट कर देती है। वही डिफ्लेक्शन, उसी डिफ्लेक्शन को आप अपवर्तनांक कहते हैं। अलग अलग धातु का या अलग अलग वस्तु का अलग अलग प्रकाश के प्रति अलग अलग अपवर्तनांक होता है। तो फिलहाल हम यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है, आप इसको याद करने के लिए विबग्योर याद करिएगा, ठीक है, क्या याद कीजिएगा, विबगोर, ठीक है, ध्यान रखिएगा, नीचे से पढ़िएगा, V I B G Y O R, ठीक है, अर्थात वाई से वायलेट, वायलेट मतलब बैंगनी, आई से मतलब वो थोड़ा शैडो में कम रहेगा, ठीक है, आई से इंडिगो, बी से ब्लू, जी से ग्रीन, वाई से येलो, ओ से ऑरेंज और आर से रेड। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको प्रश्न में पूछा जाएगा, अब यहां पर यह पूछा जाता है सबसे ज्यादा परावर्तन किस प्रकाश का हुआ, तो सबसे ज्यादा परावर्तन बैंगनी प्रकाश का हुआ। किसका, बैंगनी, ठीक, ध्यान रखिएगा, बैंगनी प्रकाश का हुआ। और सबसे कम परावर्तन किसका हुआ, ठीक, लाल का हुआ। ध्यान रखिएगा, जैसे कि यहां से टकरा, देखिए सबसे ऊपर में लाल बन रहा है, नीचे में बैंगनी, यानी सबसे कम मुड़ा कौन, तो लाल कलर सबसे कम मुड़ा, यानी उसका अपवर्तनांक सबसे कम है। दूसरा तरफ आप देखिए बैंगनी, सबसे ज्यादा मुड़ा कौन सा कलर, बैंगनी कलर, अर्थात उसका अपवर्तनांक सबसे ज्यादा है। इन दोनों चीजों को समझिएगा, इसीलिए लाल कलर का उपयोग ध्यान रखिएगा, इसलिए किस कलर का, रेड कलर का उपयोग जो है हम हमेशा सिग्नल के रूप में करते हैं, सिग्नल के रूप में। क्यों, ध्यान ऐसा होता है कि मान लीजिए अगर लाल कलर का सिग्नल है वो आपको बहुत दूर से दिखेगा, क्योंकि इसको आपका जो माध्यम है वायुमंडल में, इसका जो है आपका अपवर्तन कहना चाहिए वो कम होगा, डिफ्लेक्शन जो है कम होगा, ठीक है। ये बिना डिफ्लेक्शन के, बहुत कम डिफ्लेक्शन के ज्यादा दूर तक की गति तय करती है। कौन सा किरण, आपका लाल किरण। तो इसीलिए सिग्नल के रूप में किसका यूज किया जाता है, ठीक है, रेड कलर का, क्योंकि इसका, ठीक है, डिफ्लेक्शन बहुत कम होता है। अगर बैंगनी किरण है भाई, वो जहां भी एक माध्यम से दूसरा माध्यम आएगा, ठीक है, जहां पर भी तो, मतलब जैसे कि सरल, आपका सरल बोलता हूं मैं, सघन माध्यम और विरल माध्यम, इस प्रकार का माध्यम आएगा तो प्रकाश की किरण क्या होगा, डिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसलिए हम लाल कलर का उपयोग करते हैं किसमें, सिग्नल के रूप में। तो ये आपको समझ में आ गया वर्ण विक्षेपण, और इसी को हम स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट भी कहते हैं। ये जो है आप एक पर्दे में प्राप्त हो रहा है, ठीक है, और इस क्रम में हो रहा है, और यही क्रम आपका कहां पर होता है, ठीक है, इंद्रधनुष में भी होता है, ध्यान रखिएगा। और इंद्रधनुष हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है, सूर्य के दिशा में नहीं बनता है, क्योंकि एक तरफ सूर्य रहेगा तब इसका प्रकाश जाएगा दूसरे तरफ, और उस दिशा में आपका क्या बनेगा, क्या बनेगा? इंद्रधनुष बनेगा। ऐसा नहीं कि सूर्य के ऊपर में इंद्रधनुष बन गया, ऐसा नहीं बनता है, ठीक है। चलिए अब हम आ जाते हैं इसके अन्य चीजों पे चर्चा करते हैं। हम ये देखते हैं कि speed of light in vacuum ये कितना होता है, ठीक है। तो निर्वात में, वैक्यूम का मतलब निर्वात, तो आपको ये भी बता दूं प्रकाश का जो सबसे ज्यादा गति होता है वो होता है निर्वात में। निर्वात में उसको किसी भी प्रकार की बाधा का सामना करना नहीं पड़ता है, तो निर्वात में सर्वाधिक गति से चलता है आपका प्रकाश। अब ये जो प्रकाश है इसका यहां पर गति होता है three into ten to the power eight metre per second. ध्यान रखिएगा, three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। ये प्रश्न पूछा जाता है, आप इस चीज को फैक्चुअली याद कर लीजिए, जान लीजिए। दूसरा है, ठीक, लाइट का जो ट्रेवल होता है सन टू अर्थ, ये कितने समय में होता है? तो बेसिकली होता है आठ मिनट बीस सेकेंड। ध्यान रखिएगा, आठ मिनट बीस सेकेंड। कुछ कुछ पुस्तकों में उन्नीस सेकेंड भी लिखा है, कोई दिक्कत नहीं, यहां पर हम आपको बता रहे हैं आठ मिनट बीस सेकेंड। आया समझ में? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए देखते हैं हमारा अगला फेनोमेना, प्रकाश की द्वैध प्रकृति। प्रकाश जो है दो प्रकार के नेचर धारण करता है, जिसकी चर्चा हमने पहले किया था। तो पहले इस चीज को मैं यहां बता दे रहा हूं, जैसे कि ठीक यहां देखिएगा, light consist of dual nature, ठीक, which we have already discussed, ठीक है, जिसको हमने अभी पिछले बार, मतलब पिछले थोड़े पीछे डिस्कस किया था, ठीक। Which means that sometimes it behaves like a particle. कैसा बिहेव्स करता है? पार्टिकल जैसे, ठीक। That is known as photon. Photon प्रकाश क्या होता है? फोटोन के बंडल होते हैं, जैसे एक फोटोन तो बहुत सारे फोटोन के बंडल को मिलकर हम एक प्रकाश कहते हैं, ठीक है। और ये क्या एक्सप्लेन करता है? Which, which explains how light travels in straight line. इस चीज को मैंने आपको पहले बताया कि प्रकाश का जो पहला कंसेप्ट है कि प्रकाश एक तरंग की तरह होता है, ठीक है, तरंग सॉरी प्रकाश एक पार्टिकल्स की तरह होता है और उस पार्टिकल्स को हम क्या कहते हैं? फोटोन कहते हैं। और प्रकाश है क्या? तो वैसे फोटोन का बंडल है वो, ठीक, फोटोन का बंडल को हम पूरा प्रकाश कहते हैं, एक प्रकाश कहेंगे, समझिए, ठीक है। यानी कि प्रकाश जो है फोटोन से मिलके बना होता है। और ये क्या एक्सप्रेस करता है, क्या बताता है? कि ये, ये बताता है which explains how the light travels in straight line, यानी प्रकाश सीधी रेखा में गमन कैसे करती है। तो सीधी रेखा में गमन करने का ये जो विशेषता है कहां से आया? ये आया है आपके, ठीक है, किस नेचर से? तो पार्टिकल वाले नेचर से। दूसरा नेचर ध्यान रखिएगा, sometime like light behaves as the wave, अर्थात तरंग की तरह व्यवहार करता है, which explain how light bends. ध्यान रखिएगा, how light bends, ठीक है, और डिफ्रैक्ट अराउंड एन ऑब्जेक्ट, कैसे प्रकाश जो है मुड़ता है उसकी व्याख्या करता है। और मुड़ने में ही मैं आपको बताया था अपवर्तन और परावर्तन के बारे में। अर्थात ये जो प्रकाश है, ध्यान रखिएगा, ये जो प्रकाश है, ठीक, ये दो प्रकार के होते हैं, इसका नेचर।
इसका जो प्रकृति होता है, इसका प्रकृति जो होता है दो प्रकार की होती है। पहला होता है कण के समान, कण के समान होने के कारण ये सरल सीधी रेखा में गमन करती है, सरल सीधी रेखा में, सीधी रेखा में गमन करती है। और दूसरा सिद्धांत बताया हमने तरंग सिद्धांत, यानी प्रकाश जो है एक वेव की तरह होता है और वेव का गुण है कि वो क्या हो जाता है, मुड़ जाता है, ये मुड़ने का चीज, अर्थात यहाँ पर परावर्तन के साथ साथ अपवर्तन का भी व्याख्या करता है, और मैं समझा दूं तो विवर्तन का भी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, परावर्तन, अपवर्तन, विवर्तन, व्यतिकरण, इन सभी गुणों का बात होता है, व्यतिकरण, ठीक है। लेकिन हमारे समा, हमारे सिलेबस में, ठीक है, थोड़ा अलग तरीके से पढ़ाया गया है। हमारा जो सिलेबस अभी हम जिस चीज़ की चर्चा कर रहे हैं वहाँ पर हम व्यतिकरण, विवर्तन, इन सारी चीज़ों को नहीं देख सकते क्योंकि हमारा बेसिक फोकस परावर्तन और अपवर्तन पे है। तो ये जो प्रकाश का जो मुड़ने वाला जो कैरेक्टर है, ठीक है, बेंड होने वाला कैरेक्टर है, वो उसका ठीक वेव से रिलेटेड करेक्टर है, ठीक, आया समझ में। चलिए अब हम चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं, ठीक है, दर्पण के बारे में। तो प्रकाश के चीजों को हमको समझने के लिए हमको दर्पण को समझना पड़ेगा। तो समझिए व्हाट इज मिरर। तो मिरर हम किसे कहते हैं, तो दर्पण किसे कहते हैं, ध्यान रखिएगा। कोई भी एक शीशा होता है, ध्यान रखिए, शीशा का मतलब पारदर्शी की बात कर रहा हूं, ठीक, किस चीज की बात कर रहा हूं, पारदर्शी माध्यम। अगर कोई भी एक इस प्रकार का हमने शीशा ले लिया, अब इस शीशे के एक सतह को मैंने क्या कर दिया, कलर कर दिया, एक सतह को मैंने कर दिया कलर। तो ध्यान रखिएगा, जब मैं इसके एक सतह, सतह को रंग देता हूं किसी भी रंग से, सामान्यतः यहां पर सिल्वर का यूज किया जाता है, ध्यान रखिएगा सिल्वर का यूज किया जाता है इस प्रकार के कलई चढ़ाने में, आया समझ में, या ये कहें इस प्रकार से इसको पोतने में, ठीक है। तो जब हम किसी एक सामान्य पारदर्शी शीशा को हम एक सतह को हम ठीक पॉलिश कर देते हैं सिल्वर से, तो दूसरा सतह परावर्तक सतह बन जाता है। अर्थात हम सामने जाएंगे तो जो भी प्रकाश की किरण उस पर आपतित होंगी वहां से वो रिफ्लेक्ट होगा, और इस प्रकार से इस यंत्र को, इस माध्यम को हम क्या कहेंगे, मिरर कहेंगे। अर्थात ध्यान रखिएगा, अगर सामने से कोई भी प्रकाश इस प्रकार से आएगा तो ये जो है डिफ्लेक्ट करेगा इसके, ठीक है, एंगल के अकॉर्डिंग। जैसे कि मैं इस प्रकार से एंगल से भेजूंगा इस प्रकार से, तो ये जो है इस प्रकार से वापस जाएगा। हम लोग बचपन में ध्यान रखिएगा इस प्रकार से खेलते थे कि टॉर्च को ले लेते थे, लाइट को बंद कर लेते थे और जहां पर आईना होता था किनारे से जाके हम उस पर, ठीक है, फोकस करते थे। तो जब प्रकाश जो है उस आईने पर टकराता था तो वो रिफ्लेक्ट होके दूसरे दीवार पर जाता था। या ये भी समझ लीजिए हम क्या करते थे कि शीशा को लेके, दर्पण को लेके हम धूप में खड़े हो जाते थे और उसका एक, ठीक है, ध्यान रखिए, धूप का प्रकाश जो है हमारे शीशा पे आता और उसको हम घर के अंदर, मतलब अंधेरा कमरा में उसको हम क्या करते थे, फोकस करते थे। कहने का मेरा तात्पर्य है कि दर्पण वह युक्ति है जो प्रकाश की किरण को परावर्तित कर देती है। क्या करती है? परावर्तित कर देती है। और दर्पण के तीन प्रकार यहाँ पर हम ले रहे हैं। पहला समतल दर्पण, जैसे कि आईना जिसमें हम अपना चेहरा देखते हैं, यह है हमारा सम, समतल दर्पण, ठीक है, और इसके सामने हम खड़े होकर अपने आप को देखते हैं। एक होता है गोलीय दर्पण, ठीक है। गोलीय दर्पण का मतलब हो गया जैसे ये गोला है, ठीक, ध्यान रखिएगा, ये पृथ्वी वाला गोला नहीं, पीके वाला गोला नहीं, ठीक। चलिए, आप कौन से गोले से हैं? तो ये गोला दर्पण है, मैं थोड़ा सा इसको ठीक से गोल बना लूं। अब इसका मैं किसी भी एक हिस्से को, ठीक है, क्या कर लूं, कट कर लूं। जैसे भी मैं इसको काट रहा हूं यहां से, ठीक, यहां से। अब ये जो काट के ये जो पार्टिकल मेरे को मिलेगा, यही गोलीय दर्पण है। ध्यान रखिए, गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं, अवतल और उत्तल होते हैं, जो कि एक खोखले गोले को काट के बनाया जाता है और इसके एक हिस्से को रंग दिया जाता है। अगर मैं इसके, ठीक है, बाहरी हिस्से के हिस्से को रंग दूं, तब ये दर्पण क्या कहलाएगा, अंदर की ओर धंसा हुआ है, यानी अवतल कहलाएगा। जब इसी प्रकार का ये इधर का हिस्सा अगर इस प्रकार से कटा है, अगर मैं इसके अंदर के सतह को रंग दूं तो मुझको काम रहेगा बाहरी सतह से, ठीक है। अब ये कहलाएगा अवतल, सॉरी उत्तल। क्या कहलाएगा? उत्तल, ठीक है। अब इसी को मैं यहां पर, ठीक है, चलिए ये हो गया अवतल उत्तल। अब हम आते हैं परवलयाकार। परवलयाकार अर्थात पैराबोलिक, ये कुछ इस प्रकार से रहेगा, ठीक, ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा ज्यादा लंबा स्ट्रक्चर लिए होगा। अब इसको आप, ठीक है, एक बार अंदर भी बाहर, अंदर भी रंग सकते हैं और बाहर भी। पैराबोलिक आपका दर्पण है, इस दर्पण को पैराबोलिक कहते हैं, परवलयाकार, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यह आपका प्लेन मिरर, यह आपका spherical mirror, mirror then after आपका पैराबोलिक मिरर। अब हमारा जो काम है, जो हमारे सिलेबस में दिया है, हमको समतल दर्पण पढ़ना है और गोलीय दर्पण पढ़ना है। परवलयाकार दर्पण का उपयोग बहुत कम होता है, या ये कहें परवलयाकार जो चीज़ें होती हैं, जैसे टेस्ट ट्यूब का हम निर्माण करते हैं, बीकर का निर्माण करते हैं, वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो दर्पण के रूप में उसका उपयोग बहुत कम ध्यान दिया जाता है और उसको सिलेबस में भी ऐसे शामिल नहीं रखा जाता। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दिया हूँ कि एक परवलयाकार दर्पण होता है। चलिए अब हम पढ़ते हैं समतल दर्पण के बारे में, प्लेन मिरर के बारे में, जिसको हम और आप रोज देखते हैं। जब हम तैयार होके अपने काम पे, अपने स्कूल, कॉलेज, घर से बाहर निकलना होता है तो सबको इसी चीज पे ध्यान रहता है। तो चलिए हमारा अगला टॉपिक है समतल दर्पण, प्लेन मिरर। कितना है प्लेन मिरर, ध्यान रखिए क्या है प्लेन मिरर।
चलिए, समतल दर्पण जिसको आप रोज देखते हैं, अब इसी के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। आया समझ में? दिमाग में किस चीज को रखिएगा, समतल दर्पण आप अपने दर्पण के सामने है जहां पर आप रोज कंघी करते हैं, मैं तो नहीं करता हूं। चलिए, समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के निम्नलिखित विशेषताएं हैं। क्या विशेषता है? सबसे पहला बात ध्यान रखिएगा, आप अपने आप को एज्यूम कीजिए वहां पर। अब ध्यान रखिएगा, समतल दर्पण वाला सर्पल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनता है। ध्यान रखिएगा, हमेशा क्या बनता है? सीधा बनता है। आपने कभी ऐसा तो नहीं देखा होगा कि आप दर्पण के सामने जा रहे हैं और आपका पैर ऊपर की ओर और आपका सिर नीचे की ओर, ऐसा नहीं होता है। तो समतल दर्पण प्लेन मिरर का सबसे बड़ा कैरेक्टरिस्टिक्स, सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि समतल दर्पण के जब हम सामने खड़े होते हैं तो समतल दर्पण के सामने जब हम खड़े होंगे तो हमारा सीधा ठीक इमेज बनेगा। कैसा इमेज बनेगा? सीधा इमेज। चलिए दूसरा दूसरा कैरेक्टर देख लेते हैं। वस्तु का प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। ऐसा नहीं कि आप छह फीट के वहां पर ठिगना टाइप का दिख रहे हैं, ऐसा नहीं आएगा। ठीक, जिस साइज का आप हो, मतलब ऑब्जेक्ट जिस साइज का रहता है उसी प्रकार का इमेज सामने बनता है। आ रहा समझ में? इमेज उसी साइज का इमेज बनता है। अब अगर आप सामने जाओगे ऐसा हेड टू हेड, तो हेड टू हेड मिला लो। आ रहा समझ में? तो समतल दर्पण की दूसरी सबसे प्रमुख खास बात यह है कि समतल दर्पण में बनने वाला जो इमेज होता है, ठीक उस ऑब्जेक्ट के बराबर का होता है जो उसके सामने है। ठीक है, अब देख लेते हैं इसकी तीसरी विशेषता। इसकी तीसरी विशेषता में हम ये देख सकते हैं कि जितनी दूरी, जैसे कि दर्पण से मैं अगर एक फीट या एक मीटर की दूरी पे हूं, समझ में आ रहा है, अगर दर्पण से मैं एक मीटर की दूरी पे हूं तो दर्पण के एक मीटर के अंदर यानी एक मीटर के पीछे वो इमेज दिखाई देगा। ऐसा लगेगा कि दर्पण के अंदर भी अब अगर झांके तो वो जो अंदर का व्यक्ति है यानी सामने वाला जो व्यक्ति खड़ा है वो भी एक मीटर का डिस्टेंस मेंटेन करके खड़ा है। अर्थात प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर, ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के आगे रखी होती है। अगर आप मान लीजिए दर्पण आपसे पांच फीट आगे है, ठीक है, तो आपका इमेज छोटा सा बनेगा उस दर्पण में, समझ में आ रहा है। जैसे जैसे आप आगे जाते जाओगे आपका इमेज बढ़ते जाएगा। इमेज बढ़ने का मतलब ठीक जितना दूरी आप मेंटेन करोगे, बताया अभी चर्चा, जितना दूर रहोगे तो उस दर्पण के सापेक्ष आपका इमेज जो है उतना ही छोटा दिखेगा, उतना ही दूरी आपको दिखेगा। चलिए अगला पॉइंट है, प्रतिबिंब का पार्श्व परिवर्तित हो जाता है, लेटरल चेंजेस होते हैं। लेटरल चेंज का मतलब जब दर्पण में आप इस प्रकार सामने खड़े होंगे, जब अपना राइट हैंड आप उठाएंगे, क्या उठाएंगे भाई, अपना दाहिना हाथ उठाएंगे, ठीक है, तो दर्पण में जो दर्पण का व्यक्ति है उसका बायां हाथ दिखेगा उठा हुआ, ऐसा करके, ठीक है। जैसे कि आप मान लीजिए हम और आप आमने सामने आते हैं, जब हम हाथ मिलाते हैं तो मैं अपना दायां हाथ देता हूं, तो आप भी दायां हाथ देते हो कि आप अपना उसी हाथ के सामने वाला हाथ देते हो, बायां हाथ नहीं देते हो ना, तो आप अपना दायां हाथ देते हो। लेकिन दर्पण में ऐसा होता है कि जब आप ऐसे दायां हाथ उठाओगे तो सामने वाला जो इमेज बन रहा है उसका बायां हाथ उठता है। इसी को पार्श्व परिवर्तन कहते हैं, लेटरल चेंज कहते हैं। आया समझ में? लेटरल इन्वर्सन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, लेटरल इन्वर्सन क्या लिखेंगे, लेटरल इन्वर्जन। चलिए, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, चलो ये हो गया है, ठीक। तो इस प्रकार हम देख चुके हैं कि समतल दर्पण प्लेन मिरर में किस प्रकार से इमेज का फॉर्मेशन होता है। तो सामान्यतः यहां से आपको ये प्रश्न पूछे जाने की संभावना बार बार ये पूछा जाता है, ठीक है। जैसे आकार सीधा, ठीक, दूसरा वस्तु के आकार के बराबर और दूरी, ये तीन चीज को आप जान लीजिए, और ये पार्श्व परिवर्तन, ये चार कैरेक्टर को जान लीजिए, आपके जो अधिकतर चीजें हैं वो आपको यहाँ पर, ठीक है, सॉल्व हो जाएगा अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन मिलेगा। अब हम आइए, ठीक है, प्रकाश के एक विशेष गुण को अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, और उसका, उस गुण का नाम है परावर्तन, ठीक है, परावर्तन। तो ध्यान रखिएगा, जैसे कि यहाँ पर यह बताया गया है कि परावर्तन क्या होता है। जब किसी समतल सतह पे, समतल ध्यान रखिएगा, या चिकनी सतह पे प्रकाश आके आपतित होता है तो कुछ हिस्सा को वो तो अवशोषित कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन अगर मान लीजिए वह सतह जो है बहुत ही चिकनी है, आईना है, तो पूरे पूरे प्रकाश को क्या करता है, हंड्रेड परसेंट तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो भी एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, गर्म होता है। तो मेरा कहने का तात्पर्य है, जब कोई भी प्रकाश जो है किसी भी सतह, और वो भी खासकर चिकनी सतह पे आपतित होती है, तो जो प्रकाश आती है वही प्रकाश यहां पर आपतित होने के बाद, ठीक है, वापस लौट आती, लौट जाती है, और इस घटना को हम परावर्तन कहते हैं, ठीक है। जैसे कि when light falls on a highly polished surface like a mirror, most of the light is sent back into the same medium and this process is called reflection. इस परिवर्तन मतलब इस प्रक्रिया को हम, ठीक है, परावर्तन कहते हैं। जैसे कि ध्यान रखिएगा, ये एक शीशा है जो नीले कलर का आप देख रहे हैं, क्या है ये? एक शीशा है, ये वाला है। अब इस शीशे में ध्यान रखिएगा, एक प्रकाश आ रहा है तिरछा, तिरछा प्रकाश रखने से चीजों को समझने में आसानी, प्रकाश कहीं से भी आए, ठीक है, रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। तो जो प्रकाश आ रहा है इसको हम आपतित प्रकाश कहते हैं, आपतित, ध्यान रखिएगा, आपतित किरण, और जो, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये आ रहा है और इस सतह से टकराने के बाद ये एक निश्चित दिशा में पुनः वापस चला जाता है, इसको कहते हैं परावर्तित प्रकाश या परावर्तित किरण। समझिएगा, परावर्तित किरण यानी कि, ठीक है, ये जो दो किरण है, जो आ रहा है वही टकरा के वापस जा रहा है, तो इसी घटना को, इसी चीज को हम क्या कहते हैं, परावर्तन कहते हैं। और इसी परावर्तन की परिघटना के माध्यम से हम चीजों को देख सकते हैं, इसको और अच्छे से समझेंगे। चलिए अब ध्यान रखिएगा, इसका एक विशेषताएं होती है जो यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं, यहाँ पर हम उसको लॉज के रूप में देख रहे हैं, यानी कि हम क्या देख रहे हैं, ठीक है, नियम क्या है परावर्तन का। तो पहला नियम ये कहता है, ठीक है, कि जिस एंगल से, अर्थात जिस कोण से ये आपतित प्रकाश इस सतह पे, ठीक है, गिरेगा, उसी कोण से ये वापस जाएगा। जैसे कि मैं आपको बता दूं, अगर यह कोण, तो ध्यान रखिएगा, इस यहां से लिया जाता है, ठीक है, यहां से लिया जाता है, अगर कोण ये 60 डिग्री का है तो ये अपवर्तन कोण भी 60 डिग्री का होगा। ठीक है, ये पहला नियम है। पहला नियम है कि आपतित किरण जब किसी सतह पे आपतित होती है और वहां से परावर्तित होती है तो जो अभिलंब होता है उस अभिलंब के सापेक्ष दोनों का जो कोण होता है समान होता है। ठीक है, अर्थात आपतित किरण का जो कोण है वो परावर्तित किरण के कोण के बराबर होगा। यह है हमारा पहला, the angle of incidence is equal to the angle of reflection. अर्थात आपतित किरण का कोण, ध्यान रखिएगा, आपतित किरण का कोण, ध्यान रखिएगा, ये बराबर होता है ठीक किसके, परावर्तित किरण के कोण से, परावर्तित किरण के कोण से, और कोण को ऐसे एंगल से मैं, ठीक है, बता दे रहा हूं। यानी कि हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ठीक, साइंस की भाषा में अगर हम लिखें तो हम इसको इस प्रकार से लिखते हैं, एंगल आई, ठीक, इज इक्वल टू आपका एंगल आर. ये आई क्या है, तो ये जो है ये आपका अपवर्तित या कहना चाहिए आपतित किरण है, ये आर क्या है, ये परावर्तित किरण है। तो इस प्रकार से हम इसको डिनोट करते हैं साइंस की भाषा में। चलिए, the incidence ray, the reflected ray and the point of incidence all lies in the same plane या सेम सरफेस। अर्थात आपतित किरण, परावर्तित किरण, परावर्तित किरण और ये जो अभिलंब है, तीनों एक ही बिंदु पे होते हैं। ठीक, तो दूसरा पॉइंट आपको क्या कह रहा है, दूसरा पॉइंट आपको यह कह रहा है कि आपतित किरण, ध्यान रखिएगा, आपतित किरण साथ ही साथ परावर्तित किरण, परावर्तित किरण और साथ ही साथ इस पे जो दिया गया अभिलंब है, अभिलंब, ये जो तीनों जो है, ठीक है, एक ही बिंदु पे होता है, तीनों एक ही बिंदु पे होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा बिंदु। और ये है दो ऐसे नियम जो परावर्तन के व्याख्या करने के लिए अनिवार्य है। आया समझ में? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए देखते हैं हमारे अगले पॉइंट को। इसी में हम पढ़ने वाले हैं दर्पण में गोलीय दर्पण, ठीक है। अब हमने ध्यान दिया, हम परावर्तन पढ़ लिए सामान्यतः। चलिए परावर्तन का हम थोड़ा सा उदाहरण भी देख लेते हैं, ठीक। परावर्तन के उदाहरण के तौर पर हम क्या लेते हैं पहले देख लेते हैं। परावर्तन के उदाहरण पे आप देखिएगा, उदाहरण इसी के वजह से हम जो चीजों को देख रहे हैं ये देखना पॉसिबल हुआ है, ठीक है, ये देखना पॉसिबल हुआ है। जैसे कि मान लीजिए अगर हम पत्ता को देख रहे हैं, जैसे गुलाब का फूल है या गुलाब का पौधा है, गुलाब के पौधे में जो गुलाब का फूल हुआ हमको लाल कलर का दिखाई दे रहा है, उसका पत्ता हरा, हरा कलर का दिखाई दे रहा है। कैसे? जब सन रेज आ रहा है, सन रेज में सातों किरण है, ध्यान रखिएगा, जो जिसको हम श्वेत प्रकाश कहते हैं, वह उस पौधे पे आपतित हो रहा है या टकरा रहा है, उसके बाद वहां से बहुत सारी किरणें वहां से परावर्तित हो रही है, तो जो गुलाब पे पड़ रहा है तो गुलाब क्या कर रहा है, उस सात रंग में से छह रंग को एब्जॉर्ब कर ले रहा है और केवल लाल रंग को रिफ्लेक्ट कर रहा है। इसी, इसी के कारण गुलाब हमारा लाल दिखाई दे रहा है। लेकिन जो पत्ता है, जो लीफ है, वो पत्ता क्या कर रहा है, जो सात कलर के स्पेक्ट्रम हमने पढ़ा था, ठीक है, विबगोर, उस विबगोर में से वो सभी कलर को एब्जॉर्ब कर ले रहा है, केवल हरा कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है। इसी के वजह से ये जो हमको रंग दिखते हैं वो हमको प्रतीत होते हैं। समझिएगा, रंग जो दिख रहा है वो इसका तात्पर्य यही है कि केवल वह एक कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो मैंने आपको यह बता दिया। दो चीजें और, हमको कोई भी वस्तु सफेद क्यों दिखाई देती है, जैसे ये पार्ट आपको सफेद दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यह है कि जो आपका श्वेत प्रकाश यहां पर टकरा रहा है तो ये क्या कर रहा है, सभी के सभी श्वेत प्रकाश को वापस लौटा दे रहा है। तो श्वेत कलर कोई नहीं है, ये सातों कलर का कॉम्बिनेशन है, ये कोई अलग कलर नहीं है, ध्यान रखिएगा। उस सात के अलावा कोई अलग कलर नहीं होता है। ये सातों के सातों प्रकाश जब वापस रिफ्लेक्ट हो जाते हैं तो उसी को हम श्वेत प्रकाश भी कहते हैं। लेकिन यहां पर ध्यान रखिएगा, ये लाल कलर, ये आपका ग्रीन दिख रहा है, क्यों? क्योंकि विबगोर में से अधिकतर कलर को एब्जॉर्ब कर ले, क्या केवल ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये येलो क्यों दिख रहा है? क्योंकि ये येलो कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है, परावर्तित कर रहा है। ये आपको पिंक इसलिए दिख रहा है क्योंकि पिंक कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है। और जो सतह किसी भी कलर को रिफ्लेक्ट ना करे, पूरा का पूरा एब्जॉर्ब कर ले, जैसे कि ये काला वाला, तो वो काला होता है, ठीक, काला दिखाई देता है। यानी कि ये जो सतह जो आप देख रहे हैं, ये क्या किया है, इसने सभी के सभी कलर को एब्जॉर्ब कर लिया है, किसी भी कलर को रिफ्लेक्ट नहीं किया है। तो दो विशेष फेनोमेना, ठीक है, आपका कलर मतलब काला क्या क्यों होता है, ठीक, काला इसलिए होता है, ठीक, ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो सब के सब के प्रकाश को एब्जॉर्ब कर लिया है, ठीक। और जो सब श्वेत होता है उसका जस्ट अपोजिट होता है, वो सब के सब के प्रकाश को, ठीक है, रिफ्लेक्ट कर लेता है। तो ये दो विशेष फेनोमेना को आप इसके माध्यम से समझ सकते हैं। अब चलिए हम सीधा गोलीय दर्पण पे आते हैं। तो क्या होता है गोलीय दर्पण? समतल दर्पण के बाद हम देख रहे हैं गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण जो होता है, यहां पर समझिएगा, एक गोला ले लीजिए शीशा का, ठीक है, जैसे कि मछली का आजकल एक्वेरियम आता है, ठीक, अगर उसको भी ऊपर से हम सतह को पूरा गोल कर लें, ग्लोब टाइप का, ठीक है, इस प्रकार से करते हैं ना जादू वाला, ऐसे गोला, और उस गोले दर्प, उसी को हम क्या कहते हैं, गोलीय दर्पण कहते हैं। अब उस गोले के किसी एक सेक्शन को हम काट के अलग कर ले, जैसे ये नीला वाला सेक्शन को काट के अलग कर लिए, इधर ऑरेंज वाले सेक्शन को काट के अलग कर लिए, तो वो इस प्रकार से बनेगा। अगर इसी सतह को ध्यान रखिएगा, ठीक है, जैसे ये कॉन्केव मिरर है, तो ये रिफ्लेक्सिव सतह है, रिफ्लेक्सिव सरफेस है, यानी कि यहां से प्रकाश आएगा यहां से परावर्तित होगा, यानी कि इसका यह सतह को रंग दिया गया है, ठीक है। यहां पर यह रिफ्लेक्सिव सरफेस है, अर्थात इसके इस वाले सतह को रंग दिया गया है। तो गोलीय दर्पण से दोस्तों ध्यान रखिएगा, हम दो प्रकार के, ठीक है, लेंस बनाते हैं या दो प्रकार के दर्पण बना रहे हैं। लेंस नहीं है यहाँ पर, दर्पण बना रहा है। पहला है अवतल, तो ध्यान रखिएगा इसका तल अंदर की ओर है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, अवतल दर्पण कहते हैं, अवतल दर्पण। और दूसरा दर्पण क्या है, उत्तल, कॉन्वेक्स, ध्यान रखिएगा दूसरे को हम क्या कहते हैं, उत्तल दर्पण कहते हैं, जिसका तल उभरा हुआ होता है। तो आपको इसी गोले दर्पण से दो दर्पण मिल गया। पहला हो गया ठीक कॉनकेव, जिसको हम क्या कहते हैं, इसी कॉनकेव को, को हम उत्तल, सॉरी कॉनकेव है तो अवतल है, ये अवतल दर्पण, अवतल दर्पण कहते हैं। और ये जो कॉन्वेक्स है इसी को हम उत्तल दर्पण कहते हैं। क्या कहते हैं, उत्तल दर्पण कहते हैं। आया समझ में? ठीक है। अब यहां पर एक बेसिक चीज को समझ लीजिए, ये आपका मान लीजिए है, ठीक है, दर्पण चाहे उत्तल है या अवतल, एक इसके बीचों बीच से आप एक लाइन खींचिए, ठीक है। लाइन खींचने के बाद ध्यान रखिएगा, अब हम इसका नामकरण कर रहे हैं, तो आपको यह बता दूं सबसे पहले बात, ये जिस गोले का भाग है, ठीक है, जिस गोले का भाग ये शीशा है या यह अवतल या उत्तल दर्पण है, उसका जो केंद्र है, इसी केंद्र को हम सी कहते हैं। क्या कहते हैं, सी। यही है आपका वक्रता केंद्र, ठीक। इस केंद्र को आप क्या नाम से जानेंगे, वक्रता केंद्र के नाम से जानेंगे। और इसी को सेंटर ऑफ कर्वेचर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक। तो ध्यान रखिएगा, इसी को centre of curvature, C U R V A T U R E, centre of curvature के नाम से हम जानते हैं। आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, जिस सेक्शन को हमने काटा था और उस सेक्शन का ये पॉइंट जिसमें से काल्पनिक रेखा हम बना रहे हैं, इसी को हम पी के नाम से जानते हैं। पी का मतलब पोल, पोल का मतलब ध्रुव, तो इसी को हम दल, दर्पण का ध्रुव कहते हैं। क्या कहते हैं, दर्पण का ध्रुव कहते हैं। आया समझ में? अब ध्यान रखिएगा, यहां पर एक और चीज हमको समझना है, ठीक, जब कभी भी प्रकाश इसमें से आता है, ठीक, तो वो जिस बिंदु से होके जाता है या जिस बिंदु से होके जाता या आता हुआ प्रतीत तो होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक, आता हुआ प्रतीत होता है या जाता है, दोनों चीज को देखना है, ठीक है, तो उस बिंदु को हम एफ के नाम से जानते हैं। ठीक, अगर मान लीजिए अवतल दर्पण है, अगर कोई प्रकाश किरण आ रहा है तो इसी से गुजर के जाएगा, इसको हम कहेंगे, ठीक है, परावर्तित हो के पश्चात ये आता हुआ प्रतीत, मतलब आ रहा है बोलेंगे, ठीक है, वास्तविक वास्तविक रूप से आ रहा है। लेकिन अगर हम अवतल रूप से देखेंगे, ठीक है, तो अगर मान लीजिए प्रकाश किरण इस प्रकार से आ रहा है, ये टकरा के इधर से जा रहा है, तो हम यहाँ पर अगर हमारी आंख है तो हम हमको आता हुआ प्रतीत होगा, ठीक है, तो अवत मतलब उत्तल में हमको प्रतीत होता है जबकि अवतल में वास्तविक रूप से आता है। चलिए, तो इस पॉइंट को हम फोकस के नाम से जानते हैं, तो पी ध्यान रखिएगा और आपका एफ अर्थात फोकस, ठीक है, क्या नाम है ये, फोकस, फोकस, और ये वही है जैसे इस प्रकार से प्रकाश आएगा तो यहां से गुजरेगा, ठीक है, तो ये फोकस है। और इसके बाद आपका सी, सी सेंटर ऑफ कर्वेचर। लेकिन अगर हम इसको कंप्लीट के रूप में पढ़ें तो इसको हम टू एफ भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, टू एफ, यानी कि जो फोकस की दूरी होती है पोल से उतनी ही दूरी, ठीक है, आपका एफ फोकस से आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर के का होता है, इसलिए इसको आप ओवरऑल टू एफ के नाम से भी जान सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, और आगे में हम अवतल दर्पण में बनने वाले, ठीक है, क्या इमेज का हम कुछ नियम देख लेते हैं। तो चार प्रमुख नियम आपको देखने को मिलेंगे जब भी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये आपका क्या है, ये पॉलिस है इस एरिया में। पहला नियम, फर्स्ट नियम, पहला नियम यह कहता है अवतल दर्पण के लिए प्रतिबिंब रचना का नियम। जब कोई भी प्रकाश जो है आता है, ठीक है, कब, अवतल दर्पण की ओर, समझ में आ रहा है, ठीक, जब कोई भी प्रकाश अवतल दर्पण की ओर आता है और जब वो दर्पण से टकराता है तो वो जिस बिंदु से होकर जाता है उसी को हम फोकस कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, फोकस। अर्थात कोई भी प्रकाश किरण जब आएगा दर्पण से टकराएगा तो पहला काम है वो फोकस से होके जाएगा ही जाएगा। आया समझ में। दूसरा, ठीक है, जब हम कभी भी किसी भी प्रकाश को फोकस से गुजारते हैं, ध्यान रखिएगा, यह हमारा टॉर्च है, समझ लीजिए, ठीक है, अगर हमने यहां पर टॉर्च को जला दिया, फोकस से गुजारेंगे तो ये जिस मतलब एक समानांतर इस मुख्य अक्ष के ये समानांतर होके चलेगा, यानी ये दूसरे एक दूसरे के, ठीक है, इनवर्स मतलब विपरीत रूप में गमन करेंगे। ये इस रास्ते से आ रहा है, इस रास्ते से जा रहा है, इसका मतलब है कि अगर हम इसके प्रकाश को इस प्रकार से कन्वर्ट कर दें तो ये वापस उसी रास्ते से जाएगा जिस रास्ते से वह आया है। आया समझ में। चलिए अब ध्यान रखिएगा, यहां पर अगर हम ठीक वक्रता केंद्र से प्रकाश को हम ठीक लेंस में हम आपतित करें, या कहना चाहिए लेंस के बजाय हम ये कहें दर्पण पे आपतित करें, तो वह पुनः पुनः उसी मार्ग पे आ जाती है। जैसे कि हम यहां से अगर हम प्रकाश को हम यहां से दे रहे हैं, ठीक, सी से जा रहा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रहा है, तो जब ये दर्पण से टकराएगा तो पुनः उसी मार्ग में वापस लौट जाएगा। आया समझ में? ये इधर से आया, इधर से चला गया। दूसरा ध्यान रखिएगा, जब कभी भी हम किसी भी प्रकाश को डायरेक्ट पोल पे, ठीक, डालते हैं तो उसी एंगल से, जिस एंगल से मुख्य अक्ष से जो कोण बना रहा है उसी में से वो परावर्तित हो जाएगा, उसी एंगल से। तो ये चार नियम आप ध्यान रखिएगा, बेसिक रूप से ये तीन, ठीक है, ये काम आएगा आपको अब, ठीक, ध्यान रखिएगा ये। अब हम पढ़ने वाले हैं, ठीक, दो प्रकार के प्रतिबिंब। पहले प्रतिबिंब पढ़ लेते हैं, ठीक, क्योंकि प्रतिबिंब रचना होने वाला है। तो प्रतिबिंब इमेज क्या होता है तो समझिएगा दोस्तों, ठीक है, किसी वस्तु से निकलने वाली प्रकाश की किरणें जब दर्पण के दर्पण से परावर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती हुई, ध्यान रखिएगा, जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत तो होती है या जिस बिंदु पर मिलती है, तो दो चीजें हैं, एक मिलती हुई प्रतीत होती है, जो प्रतीत होगा वो, ठीक है, उत्तल दर्पण के लिए, और जहां से वास्तव में मिलती है वह अवतल दर्पण के लिए है, ठीक है। उस बिंदु को, उस वस्तु का, ठीक है, क्या कहते हैं, प्रतिबिंब कहते हैं। ये डिफिनेशन दोनों प्रकार के आपके दर्पण अर्थात उत्तल और अवतल दर्पण दोनों के लिए है। चलिए अब आइए, दो प्रकार के प्रतिबिंब होते हैं, एक होता है वास्तविक, एक होता है आभासी, ठीक है। चलिए, वास्तविक प्रतिबिंब अर्थात रियल इमेज किसे कहते हैं, ठीक, तो रियल इमेज किसे कहते हैं, तो बड़ा सिंपल सा है, ठीक, जहां पर वास्तविक रूप से क्या होगा, मिलता है, वहीं पर पढ़ लेते हैं। किसी प्रकाश के स्रोत से निकलने वाली प्रकाश किरणें दर्पण से परावर्तन होकर जिस बिंदु पर मिलती है, ध्यान रखो, ये देखो, जिस बिंदु पर मिलती है उसे इस बिंदु का वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। क्या कहते हैं? वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं, ठीक है, समझिएगा। जैसे कि ये एक आपका लेंस है, आया समझ में। अब मान लीजिए, ठीक है, मैं एक प्रकाश इस प्रकार से आपतित कर रहा हूं, यहां पर आ गया, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, एक और प्रकाश है, ठीक, जो आपका ऑब्जेक्ट के हिसाब से आएगा। अगर मान लीजिए कोई और ऑब्जेक्ट है, अगर सी से एक ऑब्जेक्ट को मैं सी से गुजार रहा हूं, ये एफ है और सी, तो हमारा जो इमेज है वो कहां बनेगा, यहां पर बनेगा, ठीक है। तो यही है आपका, समझिएगा, ठीक है, मतलब जिस सतह से परावर्तन हो के जिस बिंदु पर मिल रही है, ठीक है, और इसी पर ये एक आपका क्या बन रहा है, इमेज बन रहा है, इसी को हम वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। और किसके दशा में, तो ध्यान रखिएगा अवतल, इस चीज को विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, किसमें, अवतल दर्पण की दिशा में, और हमेशा इमेज इसी तरफ बनेगा, उस तरफ नहीं बनेगा। उस तरफ बना मतलब वो आभासी हो जाएगा। आया समझ में? और हमेशा इस चीज का इमेज को हम पर्दे पे प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही साथ यह हमेशा उल्टा होता है। देखिए उल्टा बन रहा है, हमारे आंखों, आंख में भी इसी प्रकार का है, ठीक है, अवतल लेंस है यहाँ पर, या रेटिना का है वो अवतल में है, इस टाइप से। जब हमारे आंखों में भी प्रतिबिंब बनता है वो भी उल्टा बनता है, ध्यान रखिएगा। ले, लेकिन हमारा जो ऑप्टिक नर्व्स के माध्यम से जो हमारा माइंड है उसको क्या करता है, उसको कन्वर्ट करके सीधा करता है। मैं भी इस कैमरे को देख रहा हूं, ठीक है, तो वास्तव में मेरे आंख में रेटिना में इसका उल्टा इमेज बन रहा है, लेकिन हमारा मस्तिष्क जो है उसको सीधा करके देख रहा है। हमारा जो देखने का जो नर्व्स का जो केंद्र है हमारे शरीर में, ठीक है, वो इसको सीधा कर ले रहा है। आया समझ में? ठीक, आइए आभासी क्या होता है, सेम है, बस हमको यहां पर इस बात को देखना है, जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है, जैसे कि अगर मैं इस प्रकार का, ठीक, आप सतह ले लूं, ठीक, अब मान लीजिए ये वाली सतह है, यहां से प्रकाश किरण टकरा के इधर चला जाएगा, लेकिन इसके काल्पनिक रूप से यहां पर फोकस रहेगा, ठीक, तो प्रकाश किरण इधर से इधर चला गया, आया समझ में? ठीक, तो ये प्रकाश टकरा के इधर जा रहा है, अगर आपका आंख यहाँ पर है तो आपको क्या लगेगा कि ये इस एफ से आ रहा है, यानी इसके अगर आप पीछे की ओर जाएंगे तो ये एफ से आती हुई प्रतीत होती है। तो इस प्रकार का जो, ठीक है, चीज है हमेशा किस पे आता है, ठीक है, अवतल दर्पण, सॉरी अवतल है ना ये, ये उत्तल दर्पण पे आता है, ठीक, तो उत्तल दर्पण पे हमेशा, ठीक, प्रतीत होती है, और इस प्रकार का प्रतिबिंब को हम हमेशा आभासी प्रतिबिंब कहते हैं, जो कि हमेशा सीधा रहता है और इसको पर्दे पे प्राप्त नहीं किया जा सकता, सीधा बनता है। ध्यान रखिए इसमें उल्टा इसलिए बनेगा कि इसके नीचे बन रहा है, ठीक है, और जो इसके नीचे बनता है वो उल्टा बनेगा, इसके ऊपर बनेगा वो सीधा बनेगा, समझिएगा ना। लेकिन कभी भी ध्यान रखिएगा अवतल दर्पण में इमेज ऊपर बनता ही नहीं है इस मुख्य अक्ष से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा, ठीक, ये जो है अवतल दर्पण कॉनकेव, ठीक, कॉनकेव मतलब क्या हो जाएगा आपका, अवतल दर्पण का इमेज फॉर्मेशन का है अवतल। आप इसका एक स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है, मैं इसको इंडिविजुअली बताने वाला हूं। ये एक आपको सिंगल में है, ठीक है, जिसमें पॉइंट पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट अर्थात वस्तु की स्थिति और उसका इमेज कहां बना, पोजीशन ऑफ द इमेज और किस साइज का बना, ठीक है, और उसका नेचर क्या है, वास्तविक है कि सीधा है कि उल्टा है, उसकी चर्चा करेंगे यहां पर। चलिए अब ध्यान रखिएगा, यहां पहला, पहला पॉइंट को आप इस चीज को यहां पर पॉइंट कीजिए, एट इंफिनिटी, अगर कोई भी, ठीक है, वस्तु अनंत पर हो, कहां पर हो, अनंत पर, ठीक है, अगर कोई भी वस्तु कहां पर हो, अनंत पर, तो उसका प्रतिबिंब जो है कहां पर बनेगा, एट फोकस, फोकस पे बनेगा। क्यों? क्योंकि कोई भी प्रकाश किरण जब अनंत से आती है तो ये मान के चला जाता है कि वो हमेशा मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है, ठीक है। तो जब कोई भी प्रकाश किरण इस मुख्य अक्ष के समानांतर आएगी तो हमने तो अभी पढ़ा है कि ये हमेशा परावर्तन के पश्चात फोकस से होके जाएगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से फोकस से होके जाएगी, तो इसका प्रतिबिंब हमेशा कहां पर बनेगा, ठीक है, फोकस पे बनेगा, और यह हमेशा उल्टा और वास्तविक ही बनता है, ध्यान रखिएगा, उल्टा और वास्तविक इमेज ही बनेगा। तो इस प्रकार के किसी भी चीज में ध्यान रखिएगा, जब हम कभी भी अवतल दर्पण पढ़ें तो हमेशा उल्टा और वास्तविक लेना, केवल एक स्थिति को छोड़ के, वो अपवाद है जिसको मैं इसी में बताऊंगा, ठीक है। और ये कैसा रहेगा, हाई डिमिनाइज, बहुत ही छोटा, एकदम बिंदु के आकार का, बिंदु के आकार का यहां पर इमेज बनेगा, इसी को बिंदु का आकार का कहा जाता है, बिंदु आकार का इमेज बनेगा। आया समझ में? दूसरा पॉइंट हम ले लेते हैं, जब बियॉन्ड सी हो, यानी सी यानी जो सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे से अगर कोई किरण आ रहा है तब, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर ये, और यहां पर कोई ऑब्जेक्ट है तो कोई भी प्रकाश किरण तीन ही जगह से गुजर सकता है भाई। एक तो सीधा टकराएगा, ठीक, दर्पण से, और एफ से होके गुजरेगा। एक तो प्रकाश किरण सीधा एफ से होके गुजरेगा, दूसरा जो है सी से होके गुजरेगा, बस। और इमेज फॉर्मेशन के लिए कम से कम दो ऐसे किरण होना चाहिए जो आपस में एक दूसरे को, ठीक, परावर्तन के पश्चात इंटरसेक्ट करें, अर्थात काटें। तो ध्यान रखिएगा यहां पर, ठीक है, एक किरण यहां से गुजर रही है, ठीक, जो कि हमेशा एफ से गुजरना ही गुजरना है। और दूसरा जो है, अभी हमने पोल वाला सिद्धांत भी पढ़ा था, कहां, ठीक, कि दूसरा किरण जो है पोल से भी गुजर सकता है, ये देखिएगा, ठीक। तो ये चारों इमेज को आप समझ में हमेशा रखिएगा, ठीक। एक तो आपको टकराने से एफ से गुजरेगा, उल्टा भी जा सकता है, और सी से भी जा सकता है, और डायरेक्ट पोल से भी जा सकता है। आया समझ में? तो हम यहाँ पर इमेज हमको बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, दूसरा जो किरण है वो हमेशा कहाँ, दो दूसरा किरण वो कहाँ टकरा रहा है, पोल से, ठीक, और तीसरा किरण सी से जा रहा है, तो इसका इमेज का फॉर्मेशन कहाँ हो रहा है, ठीक, बिटवीन एफ और सी, फोकस और, ठीक है, फोकस, ये हमारा फोकस है और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में हो रहा है, ठीक है। और कैसा हो रहा है, डिमिनाइज हो रहा है, ठीक, बहुत ही छोटा हो रहा है, छोटा हो रहा है, बिंदु आकार का नहीं हो रहा है, ठीक, ध्यान रखिएगा, छोटा बन रहा है, ठीक। और क्या बन रहा है, उल्टा बन रहा है क्योंकि नीचे बन रहा है, ठीक है। और वास्तविक इसलिए क्योंकि ये पर्दे पे बन रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा पॉइंट। चलिए तीसरा पॉइंट, ठीक, तीसरा पॉइंट हमको बता रहा है जब सी में ही, जब वस्तु जो है वो सी में ही हो, सेंटर ऑफ कर्वेचर में ही हो, ये जैसे कि ये सी ऑफ कर्वेचर, ठीक है, यहां से एक प्रकाश किरण निकलेगा जो कि टकरा के इधर जाएगा और एक किरण जो है सी से टकरा के वापस जाएगा, तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, तो प्रतिबिंब ठीक उस वस्तु के नीचे बनेगा, ठीक, वो जो वस्तु है उसी वस्तु के ठीक नीचे बनेगा और उसी साइज का बनेगा। तो जब कोई भी वस्तु और उस वस्तु की स्थिति अगर सी में है तो प्रतिबिंब जो है, ठीक है, वो भी सी में बनेगा, लेकिन नीचे बनेगा। नीचे बनने का मतलब है उल्टा बनेगा, वास्तविक बन रहा है क्योंकि ये पर्दे पे बन रहा है और सेम साइज का, समान आकार का बनेगा, ध्यान रखिएगा, समान आकार का बनेगा। चलिए अब जब कोई भी वस्तु जो है, किसी भी वस्तु की स्थिति सी और एफ के बीच में है तो इसका इमेज हमेशा एफ मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे बनेगा। कैसे बनेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
सी और एफ के बीच में वस्तु है तो पहला किरण तो ये टकराएगा यार फोकस से और फोकस से होके जाएगा, और दूसरा किरण मान लीजिए, ठीक है, इसने एफ से लेके गया है, ठीक, तो आपको इमेज कहाँ प्राप्त हो रहा है, इस सी से पीछे प्राप्त हो रहा है, यानी सी से पीछे प्राप्त होगा और ये भी ये बड़ा प्राप्त होगा, ध्यान रखिएगा ये बड़ा प्राप्त होगा, ठीक है, ये वस्तु का वस्तु से बड़ा इमेज इसमें प्राप्त होने वाला है और ये भी हमारा उल्टा और वास्तविक रहेगा। बस, ठीक है, एक एक बार समझिए, बहुत सारे स्लाइड है, थोड़ा फास्ट लेके चलना पड़ेगा, ठीक। ये सी हो गया, चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर। अब जब कोई वस्तु खुद फोकस पे हो तो क्या होगा, ध्यान रखिएगा, फोकस पे हो तो एक प्रकाश जो है, ठीक है, ये टकरा के तो सीधा आएगा, फिर फोकस से ही नीचे जाएगा, और एक प्रकाश जो है टकरा के फिर वापस इसी दिशा में आएगा, सी से होके जाएगा, ध्यान रखिएगा, एक एफ से और एक सी से। तब जब वस्तु एफ पे हो, जब वस्तु कहाँ हो, एफ पे हो, तो इसका आपका प्रतिबिंब अनंत में बनेगा, पैरेलल हो जाएगा। पैरेलल का मतलब अनंत में जाके बनेगा और हाईली इनलार्ज होगा, बहुत बड़ा बनेगा, जहां पर कभी ये इंटरसेक्ट हो तब। और कैसा बनेगा, उल्टा और वास्तविक बनेगा। ये उल्टा और वास्तविक को आप रट के रखिए, ठीक है। आप कौन से प्रतिबिंब के लिए, कौन सा दर्पण के लिए, तो अवतल दर्पण के लिए। आइए समझिए अब दूसरा, जब कोई भी वस्तु जो है, ठीक है, एफ और पी के बीच में हो, अर्थात फोकस और इस पोल के बीच में हो, ठीक है, तो इस प्रकार का रे डायग्राम देख रहे हैं, लेकिन इस रे डायग्राम में इमेज हमको जब हम इस प्रकार से देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये प्रकाश जो है पीछे से आ रहा है, ठीक है। तो हमको इस इसी एक स्थिति में हमको कैसा हमको चीज प्राप्त होता है, वर्चुअल अर्थात आभासी हमको दिखाई देगा, क्योंकि वो इमेज इस तरफ नहीं बन रहा है, इमेज जो है ऐसा प्रतीत हो रहा है कि हमको वो इमेज उस तरफ बन रहा है, ठीक है। और इसीलिए हम इसको कहेंगे सीधा, क्योंकि इस तरफ जो भी इमेज बनेगा वो सीधा ही बनेगा, ठीक है। और ये हमेशा आभासी है, प्रतीत होने वाला, यही एक स्थिति अपवाद में है। तो इस चीज़ को भी जान लीजिए, जब कोई भी वस्तु जो है एफ और पी के, एफ और पी के बीच में होगा तो उसका प्रतिबिंब जो है क्या बनेगा, ठीक है, आभासी प्रतिबिंब बनेगा और बड़ा प्रतिबिंब बनेगा दर्पण के उस पार। अब हम अवतल दर्पण के उपयोग को देख लेते हैं, अवतल दर्पण के उपयोग को देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले सेविंग में देखिएगा, ये आपका सेविंग मिरर आपके बाथरूम में लगा है, सेविंग मिरर, ठीक है। कौन सा मिरर है, सेविंग मिरर, ध्यान रखिएगा, सेविंग, ये जो है हम अवतल दर्पण ही है, ठीक है। इसके बाद ये जो जो आंखों के डॉक्टर होते हैं इस वाले यंत्र से लेके चलते हैं, यहां पर भी आपका क्या चीज लगा है, यहां पर भी जो लेंस लगा है वह आपका, ठीक है, अवतल दर्पण, यानी अवतल दर्पण का वहां पर यूज किया गया है। जो ईएनटी वाले डॉक्टर होते हैं, आंख नाक कान गला वाले डॉक्टर, इस प्रकार के चीज से देखते हैं। इसमें क्या होता है, जब वो लाइट आपके आंख में डालेंगे तो आंख से जो परावर्तित प्रकाश इसमें पड़ेगा और पुनः वहां पर वो जाएगा और उस चीज को और फोकस करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दिखता है, ठीक है। हम टेलीस्कोप में भी किस प्रकार के लेंस का यूज करते हैं, तो हम टेलीस्कोप में भी अवतल, ठीक है, दर्पण का लेंस का यूज करते हैं ताकि क्या करें, ज्यादा से ज्यादा हमको, ठीक है, एरिया मिले। चलिए अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, हेडलाइट्स, हम हेडलाइट्स में भी हम अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। साथ ही साथ, ठीक है, जो सूरज के प्रकाश को हम एक जगह एकत्रित करने के लिए सोलर फर्नेस में भी हम इसी चीज का यूज करते हैं। तो सेविंग मिरर्स में, हेड मिरर्स में, ऑप्थाल्म, जो ऑप्थाल्मो, देखिए ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट कहते हैं आंखों के डॉक्टर को, ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट यानी कि वह डॉक्टर जो आंखों का अध्ययन करता है, ठीक है। साथ ही साथ, ठीक है, हेडलाइट्स में और सोलर फर्नेस में हम अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। चलिए आइए देखिए, अवतल दर्पण जो आपको इस प्रकार से हो, यहाँ पर आपको कई प्रकार के लेंस का संयोजन होता है, ठीक, लेकिन यहाँ पर अवतल दर्पण का भी संयोजन है, इस चीज को बता दे रहा हूँ। चलिए अब आइए हम image formation of convex lens दे ले, दो ही स्थिति है यहाँ पर, केवल दो ही स्थिति है। पहले स्थिति में आप समझ लीजिएगा, जब ये क्या है भाई, ये है आपका उत्तल दर्पण, इस चीज को आप समझ लीजिएगा, उत्तल दर्पण। अब इस उत्तल दर्पण में आपका इमेज कैसे बनेगा, जब कोई भी प्रकाश आएगा, परावर्तित सतह, ये परावर्तक सतह से इस प्रकार से टकराएगा, अब इस तरफ जाएगा, टकरा के इस तरफ जाएगा, लेकिन हमको क्या होना है, ठीक, हमको ये देखता है कि ये जो जा रहा है यहाँ पर, अगर हम यहाँ से, हमारी आंख यहाँ पर है इस प्रकार से, तो हमको ऐसा लगेगा कि ये इस जगह से आ रहा है, ठीक। अगर हमारी आंख यहाँ पर है ऐसा करके, ध्यान रखिएगा, अगर हमारा आंख यहाँ पर इस प्रकार से है, ठीक है, तो हमको ऐसा लगेगा कि ये जो प्रकाश किरण है यहाँ पर, ये वाली प्रकाश किरण इस ये पीछे से आ रही है, तो इसी बिंदु को हम फोकस कहते हैं। ये पहला नियम है। दूसरा नियम में हम कहेंगे, ठीक, जब कोई भी वस्तु अगर दर्पण के सामने है तो ये जो है एक बार एफ से, देखिए एक तो सीधा टकरा के ये जाएगा ही जाएगा इस तरफ से, जहां ये आपको फोकस की ओर ले जाएगा, और दूसरा सी की ओर ले जाएगा। तो फोकस और सी से गुजारना ही तो है हमको, पोल से गुजारोगे तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है, सेम जगह पे इमेज बनता है, ठीक है। तो दो जगह से गुजार रहे हैं और दो जगह में हमको यहाँ पर इमेज हमेशा क्या बनने वाला है, आभासी बनने वाला और सीधा बनने वाला है। ध्यान रखिएगा, पॉइंट आपको किस चीज को नोट करना है, जो भी आप इस वाले में यानी कि उत्तल दर्पण में, उत्तल में, ठीक है, किसमें भाई, कॉन्वेक्स में, तो आपको हमेशा ध्यान रखिएगा आभासी प्रतिबिंब बनेगा और सीधा। देखिए वास्तविक रूप से प्राप्त कहाँ हो रहा है, नहीं हो रहा है ना, हमको ऐसा प्रतीत तो हो रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा हमेशा प्रतिबिंब आभासी और सीधा होता है। अगर आपको ध्यान रखना है, जब अनंत से प्रकाश आती है तो पोजीशन कहाँ होता है, मिरर के बिहाइंड में होता है, ठीक है, उस तरफ हाईली डिमिनाइज्ड बिंदु आकार का होता है, ठीक है। दूसरा है जब प्रकाश जो है बिटवीन मतलब वस्तु जब बिटवीन इंफिनिटी एंड पोल हो, ये वाली स्थिति, ये पोल और अनंत के पास कोई वस्तु हो तो इसका प्रतिबिंब जो है हमेशा पी और एफ के बीच में बनता है। ये पी है और ये एफ है और ये देखिए ये वस्तु बन रहा है, ठीक है। तो ये दो ही स्थिति है और दोनों स्थिति में ध्यान रखिएगा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनना है, इसके अलावा और नहीं देखना है। चलिए अब ध्यान रखते हैं इसका उपयोग। तो इसका उपयोग जो है कॉन्वेक्स मिरर में किस किस तरीके से होता है। तो पहला हो गया व्हीकल का मिरर, जिसमें हम पीछे देखते हैं और काफी बड़ा होता है। देखिए ठीक, ऑब्जेक्ट जो भी ऑब्जेक्ट इसमें दिखाई देता है वो क्लोजर होता है, जिस देखिए इसमें वास्तव में ठीक है दूर दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी लिखा होता है object seen in the mirror that is closer closer than the object, यानी कि जो ऑब्जेक्ट मिरर में दिखाई दे रहा है और वास्तव में कोई मिरर मतलब वस्तु पीछे में है तो वास्तव में वो वस्तु उसकी अपेक्षा ज़्यादा पीछे में है, ठीक है, आपको नज़दीक समझ के चलना है, ये मिरर में लिखा होता है। चलिए मैग्नीफाइंग ग्लास आप देख सकते हैं, इस मैग्नीफाइंग ग्लास से बचपन में हमने बहुत सारे करतूतें की हैं, ठीक है। कॉन्वेक्स मिरर इन एटीएम आप ध्यान रखेंगे तो एक कॉन्वेक्स मिरर एटीएम में आपका लगा होता है सामने में, उस चीज को आपने नोटिस भी किया होगा, ठीक। Convex mirror at rear view mirror, actually में यही रियर व्यू मिरर है, ठीक, ध्यान रखिएगा रियर व्यू मिरर नहीं, रियर रियर व्यू मिरर ये नहीं होता है, ठीक है। रियर व्यू एक्चुअली में इसको साइड व्यू मिरर कहना चाहिए, इस रियर को हटा के आप साइड व्यू मिरर करिए, क्योंकि साइड व्यू मिरर एक गाड़ी में दो होता है, और जो रियर व्यू मिरर होता है जो आपके हेड के ऊपर रहेगा, ठीक, वो आपका समतल दर्पण होता है, वो पीछे देखने का काम आता है, ठीक है। और ये जो है आपका, इसका एक्चुअली में क्या होता है, वाइड रेंज कवर करता है ये, ठीक, वाइड रेंज कवर करता है दोनों तरीके से। आजकल ध्यान रखिएगा जो मॉल में आप जाएंगे तो पार्किंग लॉट में खंभे में इस प्रकार का संरचना बड़ा बड़ा मिरर लगा होता है। इस मिरर का उद्देश्य यह होता है कि कोई भी व्यक्ति जब अपने शीशे से देखेगा, ठीक है, तो उस प्रकार अपना गाड़ी खुद उसको वहां पर दिख जाएगा इस मिरर के माध्यम से। पार्किंग में सिक्योरिटी पर्पज से देखे होंगे आप तो दुकान में इस प्रकार का एक मिरर लगा दिया होता है और वह जो दुकानदार होता है उस मिरर में देख के लगभग सभी एरिया को ठीक ऑब्जर्व कर लेता है। किसी एक किनारे में अगर आप उसको लगा देंगे, कैमरा अगर नहीं लगा पा रहे हैं तब की बात है, ठीक, एक प्रकार बड़ा से मिरर लगा देंगे तो सभी जगह की चीज़ों को वहां से देख सकता है। तो ये इसका यूज हो गया, यूज ऑफ कॉन्वेक्स मिरर, अर्थात ठीक है कौन सा मिरर हो गया हमारा ये ये उत्तल दर्पण, ये उत्तल दर्पण का आपका उपयोग हो गया। चलिए आगे आके देखते हैं हमारा अगला थ्योरी अपवर्तन, ठीक है। क्या है अपवर्तन? अपवर्तन को समझ लीजिए। अपवर्तन, अपवर्तन का तात्पर्य क्या है ध्यान रखिएगा, यह प्रकाश की वह घटना है जब प्रकाश जो है एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो प्रकाश की जो किरण का जो मार्ग होता है वो परिवर्तित हो जा हो जाता है और इसी घटना को हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। कैसे? देखिए प्रकाश प्रकाश की वह घटना जिसमें प्रकाश की किरण एक माध्यम से, ठीक है, दूसरे माध्यम में प्रवेश करते, करने पर मार्ग से विचलित हो जाती है, ठीक है, और इसी को हम कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन, ठीक है। ध्यान रखिएगा, परावर्तन नहीं है, विचलन है। जैसे कि मान लीजिए, ठीक है, यहाँ पर एक माध्यम है, ठीक है, अगर प्रकाश की किरण ऐसे आ रहा है तो टकराने के बाद ये जो है थोड़ा सा अपना दिशा बदल देगा, सीधा सीधा नहीं जाएगा। आया समझ में? ठीक है। अब ये जो है दो प्रकार के होते हैं, क्या होते हैं? दो प्रकार के, इस चीज को समझ लेते हैं। जैसे कि कहाँ झुकता है, कैसे झुकता है, उसको समझ लेते हैं। अगर मान लीजिए, अब मैं इस स्थिति को हटा दे रहा हूं, अब देखिएगा यहां पर एक कांच है, ठीक, तो कांच जो है वो सघन माध्यम, डेंसर मीडियम है, ठीक है, सघन माध्यम, और जो आपका वायु है वो विरल माध्यम है, ठीक है। कौन सा माध्यम है? विरल। सघन मतलब जहां अणु, ठीक है, बहुत ही आसपास में हो, विरल का मतलब जहां पर इस प्रकार का ना हो, दूर दूर में हो, ठीक है। और ये तुलनात्मक होता है, अपेक्षाकृत तुलनात्मक होता है। तो सबसे पहली बात हम ये देखते हैं, जब कोई भी प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है, ध्यान रखिएगा, ठीक, विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है, तो वास्तव में जाना था उसको इस तरफ, इस तरफ, ठीक, तो ये आपका अभिलंब, ध्यान रखिएगा, अभिलंब तो ये है ना, ठीक, जाना था वो इस तरफ, तो इस प्रकार एक परिभाषा आपको ये रखना है, जब कोई विरल प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की ओर झुक जाती है, अभिलंब की ओर झुक जाती है, इसका ठीक डिफ्लेक्शन हो जाता है, इस तरफ जाना है उस तरफ, लेकिन ये जो अभिलंब है इसकी ओर झुक जाती, इस तरफ आ जाती है। आया समझ में? ठीक, तो ये एक हो गया। दूसरा चीज, इसको अपोजिट करके देखें, जब कोई प्रकाश किरण, अगर इसी को मैं ऐसा बोल दूं, जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से, ठीक है, किस माध्यम में जा रहा है भाई, ठीक, कौन सा माध्यम में जा रहा है, विरल माध्यम में जाएगा, तो वह अपने, ये अपने क्या कहना चाहिए, अभिलंब से दूर हट जाता है। दो स्थिति है, ठीक है, अपने अभिलंब से दूर हट जाता है, और उसी चीज को आपको समझना है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए ये वायुमंडल है, समझिएगा ये क्या है, ये आपका वायुमंडल है। वायुमंडल की अपेक्षा ये जो अंतरिक्ष होता है, ऊपर का बादल अंतरिक्ष, ये आपका क्या होता है, विरल होता है, विरल। अब हम जब प्रकाश किरण को जब हम इस प्रकार से सीधा सीधा हम भेजेंगे तो यह हमारा, ठीक है, आपका कौन सा है, सॉरी ये, हाँ, ये हमारा सघन माध्यम हो जाएगा। तो सघन माध्यम से कोई भी प्रकाश किरण विरल माध्यम में जाएगा तो अपने मुख्य अक्ष से वो क्या हो जाएगा, ठीक है, हट जाएगा। क्या होगा, अपने मुख्य अक्ष से हट जाएगा। तो ये अपोजिट होता है इसके। अब इसी को देख लो, यहां पर अब ये प्रकाश है, अब ये सघन माध्यम है, अब ये प्रकाश किरण जो है जा रही है, इसी में हम समझा दे रहे हैं, ठीक है। अब ये जो प्रकाश किरण इस प्रकार से जा रही है, तो यहाँ पर सघन माध्यम है, जिस प्रकार से ये वायुमंडल में सघन माध्यम है। अब इधर वायु है, ठीक है, इस कांच के प्रिज्म से इसको बाहर निकलना है, तो वास्तव में अभिलंब तो ये है, अभिलंब की ओर झुका तो यहाँ पर था, लेकिन अभी इस अभिलंब से दूर हट जा रहा है, ठीक है, दूर हट जा रहा है, यानी कि ये इस तरफ हो जा रहा है। आ रहा समझ में? तो दूसरी स्थिति यह बनती है, जब सघन माध्यम से वायु जो पुनः ठीक विरल माध्यम में जाती है तो अपने अभिलंब से वो दूर हट जाती है। तो ये दो चीज़ों को याद रखिएगा, कब अभिलंब की ओर आती है, कल कब अभिलंब से दूर हट जाती है। तो चलिए ये दो चीज़ों को समझ लिया आपने। अब यहाँ पर आप नियम समझ लीजिए। पहला नियम ये होता है, ठीक है, जो आपतित किरण होती है, कौन सा आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपका आपतन बिंदु, तीनों एक ही तल पे होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यह आपतित किरण है, ठीक है, यह अपवर्तित किरण है और यह आपका आपका अभिलंब है। ये तीनों जो है कहां पर है, एक ही तल पे है। दूसरा, ठीक है, आपतन किरण, ध्यान रखिएगा, आपतन किरण की कोण अर्थात साइन आई और अपवर्तन किरण का जो है साइन आर, ठीक है, जया कहना चाहिए, इन दोनों का अनुपात एक निश्चित अनुपात में होता है और इसी को हम स्नेल का नियम कहते हैं। और स्नेल का नियम यह कहलाता है म्यू वन इधर two is equal to sine I बटे साइन आर. ये बताता है स्नेल का नियम कि एक निश्चित अनुपात में होता है, ठीक, पहले माध्यम के अपेक्षा दूसरे माध्यम, ये माध्यम एक माध्यम दो है, ठीक है। अर्थात हम इसी को स्नेल का नियम कहते हैं, जिसको हमने प्रकाश के अपवर्तन का नियम कहते हैं। पहला है आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु, तीनों अर्थात आपतन बिंदु पर अभिलंब, तीनों एक ही तल पे होता है। और आपतन कोण की जया यानी आपतन कोण का मान वह आपतन वह अपवर्तन कोण की जया अर्थात अपवर्तन कोण का मान में एक निश्चित अनुपात होता है। ध्यान रखिएगा, एक क्या होता है, निश्चित अनुपात होता है। तो ये इन दोनों चीजों को जान लीजिए और इसी चीज को हम क्या कहते हैं, इसी चीज को हम कहते हैं, ठीक है, स्नेल का नियम। अब इसका थोड़ा उपयोग देख लेते हैं, ठीक। तो सबसे पहले आप इस चीज को उपयोग में देखिए, जब खाली सिक्का है, खाली गिलास है और इस खाली गिलास में या खाली कप में, ठीक है, क्या भरा हुआ है, एक सिक्का रखा हुआ है, तो ये सिक्का आपको नहीं दिखाई देगा। ध्यान रखिएगा, पहला पढ़ रहे हैं, ठीक, जब एक सिक्के को पानी से भरने वाले, अब हम जैसे ही इसको पानी भर लेते हैं तो ये सिक्का हमको उठा हुआ दिखाई देता है, ठीक है, तो यानी दिखाई दे रहा है इस वाले इंसिडेंस में, ठीक। जब आप पानी में जाते हैं, पहले तीनों को पढ़ लेते हैं, उसके बाद और कुछ व्यवहारिक उदाहरण बताएंगे। जब एक पेंसिल को हम पानी से भर देते हैं तो ये हमको वास्तविक स्थिति से कुछ उठा हुआ दिखाई देता है, ये अपवर्तन है, ठीक। उसी प्रकार से ध्यान रखिएगा, ठीक, जब कोई तारा को हम देखते हैं तो ये अलग अलग माध्यम से आता है, तो अब जैसे हमने बताया एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएंगे वो डिफ्लेक्ट होगा, फिर अगला माध्यम में फिर डिफ्लेक्ट होगा, क्योंकि ठीक है धरती से लेकर तारे के बीच में बहुत अलग अलग माध्यम है, एक समान माध्यम नहीं है, इसलिए प्रकाश की किरण zig zag zig zag zig zag travel करता है और हमको क्या दिखता है, टिमटिमाता हुआ ट्विंकलिंग स्टार दिखता है। आया समझ में? ठीक, तो ये तीन स्थिति हो गई। इसके बाद एक स्थिति और मैं बता दूं, जब सूर्य उदय होता है, ध्यान रखिएगा, उदय होता है और सूर्य जो है अस्त होता है, तो इस समय आप सूर्य के आकार को देखिएगा, ठीक है, थोड़ा परवलयाकार वो दिखाई देता है, उसका आकार थोड़ा अलग दिखाई देता है, ठीक है, थोड़ा सा एकदम गोल नहीं दिखाएगा, स्फेरिकल दिखाई देगा, थोड़ा चपटा दिखाई देगा। कैसे दिखाई देगा? चपटा दिखाई देगा। आया चपटा लिख लीजिए आप, परवलयाकार के बजाय आप चपटा समझ लीजिए। किस प्रकार के दिखाई देता है? थोड़ा चपटा दिखाई देता है, ठीक है। और एक और चीज समझ लीजिए, ठीक, सूर्यास्त और सूर्य ग्रहण जब वास्तविक रूप से होता है तो वास्तविक सूर्य ग्रहण से थोड़ा पहले वो दिखाई देता है, ठीक है। सूर्य जैसे सूर्योदय हो रहा है तो वास्तव में सूर्योदय से होने से पहले हमको प्रकाश दिखाई देने लगता है। तो ये प्रकाश कैसे दिखाई दे रहा है? तो ये प्रकाश दिखाई दे रहा है अपवर्तन के कारण। सूर्य तो उस टेबल के पीछे है सपोज that, लेकिन वो ठीक अलग अलग माध्यम से अपवर्तित होकर हमारे आंख तक आ जा रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि वो अपवर्तित, जैसे कि मान लीजिए ये सूर्य है, ठीक है, और ये अलग माध्यम है, ऐसे प्रकाश आया फिर अपवर्तित होगा, फिर प्रकाश आया फिर अपवर्तित, इस प्रकार से अपवर्तित हो रहा है। तो इस तरीके से वास्तविक सूर्योदय या वास्तविक सूर्यास्त होने के बाद भी ये सारी चीजें हमको दिखती है। सूर्यास्त में भी यही होता है, वास्तविक रूप से सूर्यास्त हो जाता है लेकिन फिर भी हमको उस जगह पर प्रकाश जो है पूरा उजाला दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि प्रकाश का जो किरण है वो अपवर्तित होकर अभी भी हमारे पास हमारे आंखों में दिखाई दे रहा है। तो ये अपवर्तन के उदाहरण है। अब ध्यान रखिएगा, नदी में आप तो नहाए होगे भाई, नदी में आप जाते हो तो देखोगे जो पत्थर अंदर में पड़ा है वो थोड़ा सा ऊपर दिखाई देता है, खुद अपने पैर को देखोगे तो पैर थोड़ा छोटा दिखाई देता है। ये खुद के व्यवहारिक उदाहरण है। या कोई नदी में नहा रहा है, साफ नदी में नहा रहा है जल में, ठीक है, आप उसको देखो तो उसका पैर का आकार थोड़ा छोटा दिखाई देता है। चलिए अब आइए हम देख लेते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज जैसे क्रांति कोण। अभी हमने दो माध्यम की चर्चा किया, अब उसी प्रकार मैं आपको यहां पर बता दूं, जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, और इसका उदाहरण मैं हमेशा क्या करता हूं, ठीक है, इसको मैं अपना वायुमंडल समझ लेता हूं और विरल माध्यम को ऊपर अंतरिक्ष समझ लेता हूं। जब कोई भी प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, ठीक है, जा रही है, वो क्या होगा, थोड़ा सा अपना एंगल चेंज करेगा, ठीक है, क्या करेगा, अपना थोड़ा सा एंगल चेंज करेगा। लेकिन इसको थोड़ा सा मैं और इस प्रकार से कर लूं, थोड़ा और एंगल चेंज करेगा, ठीक है। अगर मैं थोड़ा सा इसके आकार को मैं यहां फिर ले आऊं, ठीक, तो फिर और ऐसे करेगा। तो जब मैं, ठीक है, ये इसका आपतन मान को, मतलब आपतन कोण को बढ़ाते जाऊंगा तो एक स्थिति ऐसा आएगा, ठीक, कि ये जो आपका सतह इस सतह के बराबर हो जाएगा 90 डिग्री, और इसी को हम कहते हैं क्रांतिक कोण। जब कभी भी प्रकाश की किरण का आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के सापेक्ष 90 डिग्री का हो जाता है, ठीक है, यानी कि हम इसको इंक्रीज करते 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 उस स्तर तक ले जाएं जब, ठीक है, ये इस सतह के बराबर हो जाए, यानी कि इसके अभिलंब से ये 90 डिग्री हो जाए, तो इसी को हम इसका क्या कहते हैं, ठीक, क्रांति कोण कहते हैं। जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो आपतन कोण के उस मान को ध्यान रखिएगा, कहा गया भाई? ये आपतन कोण के उस मान को, ये जो आपतन कोण है ना, ये आपतन कोण के उस मान को जिसके संगत अपर, अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है, तो इस वाले कोण को हम क्या कहेंगे, ये वाले कोण को हम क्या कहेंगे, क्रांतिक कोण कहेंगे, क्रांतिक कोण कहेंगे। ठीक, जब ये 90 डिग्री हो जाए। आया समझ में? अब चलो पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब ध्यान रखिएगा, अगर इसको इस स्थिति से थोड़ा सा भी और इधर में कर दूं प्रकाश की किरण को, तो ये क्या होगा, वापस उसी माध्यम से आ जाएगा, क्योंकि 90 डिग्री तो ऑलरेडी है, एक डिग्री और बढ़ाऊंगा तो ये एक डिग्री और झुकेगा, ठीक है, 10 डिग्री इधर बढ़ाऊंगा तो ये 10 डिग्री और झुकेगा। अर्थात अब जब क्रांतिक कोण है, क्रांतिक कोण की जो मान है उस मान से मैं अगर फिर आपतन कोण के मान को और बढ़ा दूं तो प्रकाश जो है पुनः उसी ठीक माध्यम में वापस लौट आता है, और इसी परिघटना को हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन के नाम से जानते हैं। जैसे कि कोई प्रकाश किरण जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, ठीक है, प्रवेश करती है, और जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक हो जाए, ठीक है, क्रांतिक कोण 90 डिग्री, अब थोड़ा सा अधिक कर दो भाई, अधिक हो जाए तो प्रकाश किरण दूसरे माध्यम में पुनः वापस लौट आती है, और यही है हमारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब इसी आंतरिक पूर्ण आंतरिक परावर्तन के माध्यम से हीरा चमकता है, ठीक है, मारीचिका, जैसे आप जब जाएंगे रेगिस्तान में तो मरीचिका दिखाई देता है आपको, पानी का आभास होता है। यहाँ पर क्या होता है, धरती के सतह के पास जो वायु का घनत्व कम होता है और ऊपर ठीक थोड़ा ठंडा होने के कारण अलग प्रकार का घनत्व होता है, इसी कारण अलग अलग यहाँ पर ठीक है लेयर बन जाते हैं, सघन माध्यम और विरल माध्यम वही बन जाता है। कांच के चटके हुए भाग के बीच में ध्यान रखिए हवा आ जाता है और वहां पर भी इसी प्रकार की परिघटना होती है, अलग अलग परत बन गया, सघन विरल, ठीक है। फाइबर ऑप्टिकल इसका व्यवहारिक उदाहरण है, और पानी में हवा के बुलबुले भी आपका इसी प्रकार का पूर्ण आंतरिक परावर्तन का गुण प्रदर्शित करते हैं। फाइबर ऑप्टिक्स कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक, ध्यान रखिएगा क्या होता है, कुछ इस प्रकार का एक संरचना होता है, ठीक। अब यहाँ पर प्रकाश की किरण को अगर मान लीजिए आप भेज रहे हैं, ठीक है, इस प्रकार से, इस प्रकार से भेज रहे हैं, तो ये ऐसे ऐसे टकराएगा, zig zag zig zag zig zag टकराते हुए, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ बाहर हो जाएगा बिना क्षय के। तो संचार के माध्यमों में इस प्रकार से हम फाइबर ऑप्टिक्स का यूज करते हैं। आइए देख लेते हैं, ठीक है, टाइप्स ऑफ लेंसेज। तो लेंस की बात कर रहे हैं, ठीक, अब वो खोखला था, वो दर्पण था, अब लेंस की बात कर रहे हैं। तो लेंस दो प्रकार के होते हैं, एक इस प्रकार से लेंस, ये हो जाएगा हमारा, ठीक, उत्तल, और एक होता है इस प्रकार का लेंस, ठीक है, ये अवतल, ये हो गया उत्तल लेंस हो गया, दर्पण नहीं है अब ये लेंस, और ये हो गया हमारा अवतल लेंस। आया समझ में? ये देखिए, ठीक, तो इसका कैरेक्टर ये है कि अगर कोई भी प्रकाश आ रहा है तो ये मोड़ देगा, बेंड कर देगा, अंदर की ओर झुकाएगा। और इसका कैरेक्टर ये है कि कोई भी प्रकाश आ रहा है ये इसको फैला देता है। तो दो कैरेक्टर है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो उत्तल दर्पण है कोई भी प्रकाश समानांतर प्रकाश को मोड़ देता है अंदर की ओर, और ये जो प्रकाश को क्या करता है, फैला देता है। अब देखिएगा हमको करना क्या है, ठीक, उत्तल लेंस का उपयोग। तो उत्तल लेंस का उपयोग में यहाँ पर आंखों की दूरदृष्टि को का निवारण, दूरदृष्टि का निवारण करता है। ठीक, पहले पढ़ लेते फिर एक को समझेंगे। दूरदृष्टि में पास की वस्तु हमारे आंखों से दिखाई नहीं देती, यानी कि दूरदृष्टि में दूर की वस्तु तो दिखाई देती है, निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती। इसकी स्थिति में आप इस प्रकार समझिए, ये आंख का आपका लेंस है और ये आपका पीछे में रेटिना है, आप ही का आंख का। ठीक, अब होता क्या है दूरदृष्टि दोष में, अब देखिए ये प्रकाश किरण इस प्रकार से आ रहा है। अब प्रकाश किरण क्या करता है, क्या करेंगे भाई हम, ठीक, हाँ, प्रकाश किरण क्या करता है ये बता रहा हूं। प्रकाश किरण देखिए आएगा और इसका जो प्रतिबिंब जो है इस रेटिना से पीछे बन रहा है, इस चीज को समझिएगा, ठीक है। दूर दृष्टि दोष में पास की वस्तु हमारे आंख से दिखाई नहीं देती, ठीक है, किसमें, ठीक है, दूर दृष्टि दोष में पास की वस्तु नहीं दिखाई देती, दूर की वस्तु दिखाई देती है। लेकिन नाम क्या रखा गया, दूर दृष्टि दोष, इस चीज से बच के रहना है, ठीक है। और इसी को लॉन्ग साइडनेस कहेंगे या हाइपरमेट्रोपिया कहेंगे। वास्तव में क्या होता है दूर दृष्टि दोष का मतलब, ये जो रेटिना से पीछे में इसका क्या बन रहा है, इमेज बन रहा है। अब ध्यान रखिएगा, हमको इस इमेज को पुनः खिसका के इस रेटिना पे लाना है, तो आप क्या करोगे, कौन सा लेंस लोगे, ठीक। तो हमको यहां पर करना क्या है, इस चीज को समझ लो, हमको करना है इसको और सिकोड़ना है, ठीक। इस प्रकार को जो प्रकाश यहां तक आ रहा है इसको सिकोड़ के हाथ तक लाना है, तो यानी कि हम उत्तल दर्पण का हम लेंस यूज करेंगे, जिसके कारण यह यहां पर ये थोड़ा इस प्रकार से झुकाएगा और ये यहां से इस प्रकार से झुकाएगा और प्रतिबिंब आपको रेटिना पे मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आपका इसको यूज करना है। चलिए अब हम देखते हैं दूसरा है दूर स्थित वस्तुओं को देखने के लिए जो दूरबीन। देखिए दूरबीन क्या होता है, मान लीजिए एक प्रकार से ये है, तो यहां पर हमने एक लेंस ऐसा लगा दिया, ठीक है, एक लेंस और इस प्रकार लगा गया। अब देखिए भाई दूर जितना बड़ा लेंस होगा, ठीक है, उतना बड़ा एरिया को वो क्या करेगा, कवर करेगा। तो इस प्रकार के लेंसों के संयोजन से, कोई जरूरी नहीं दो दो से अधिक लेंसों का भी संयोजन किया जा सकता है। तो इस प्रकार के संयोजन मतलब लेंसों के संयोजन से हम दूर की वस्तु को भी देख सकते हैं दूरबीन के माध्यम से। घड़ी साज द्वारा जो घड़ी के अंदर छोटे छोटे पार्टिकल्स को देखने के लिए वो आंख में इस प्रकार का क्या पहनते हैं, छोटा सा माइक्रोस्कोप टाइप का स्ट्रक्चर पहनते हैं, ठीक है। और उसमें भी दो मतलब उसमें भी लेंस लगा होता है और उस लेंस के माध्यम से, जैसे माइक्रोस्कोप के माध्यम से सूक्ष्म चीज़ों को देख लेते हैं, तो उसी प्रकार वो लेंस के माध्यम से क्या करता है, ठीक है, घड़ी के छोटे छोटे पार्टिकल को देख लेता है, ठीक है। ज्योतिषी जो द्वारा पढ़े जाने वाले जो लेंस होता है, ठीक, मैग्नीफाइंग ग्लास टाइप का, वो भी इसी प्रकार का स्ट्रक्चर है। किस प्रकार का, ठीक है, आपका उत्तल लेंस उठा हुआ रहता है, ठीक, वो भी क्या करता है और इसको मैक्सिमाइज करके देखता है।
चलिए, प्रयोगशाला में वैज्ञानिकों द्वारा भी ठीक उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। माइक्रोस्कोप में भी इसी प्रकार का हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। जो माइक्रोस्कोप होता है, ठीक है, इसमें भी हम उत्तल लेंस का यूज करते हैं। चलिए, सूक्ष्मदर्शी, अच्छा पहले बता दिया, सूक्ष्मदर्शी निर्माण में भी हम उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। तो ये है हमारा, और खासकर इस चीज को जान लीजिए जिसको हम हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं, ठीक है, नाम है इसका दूरदृष्टि दोष, क्योंकि इसमें दूर की वस्तु दिखाई दे रही है, पास की वस्तु नहीं दिखाई देती है। ध्यान रखिएगा, पास की वस्तुएं हमारी आंखों से दिखाई नहीं देती है, लेकिन नाम हम क्या रख रहे हैं, दूरदृष्टि दोष, क्योंकि इसका जो प्रतिबिंब हमारे आंख से दूर में बनता है, पीछे में बनता है, उसको हमको पुनः लाने के लिए हमको उत्तल दर्पण का उपयोग करना पड़ता है। अब जो है हमारा, ठीक, अवतल दर्पण का उपयोग, तो निकट दृष्टि दोष के उपचार करने में, और नाम देखे भले नाम यहाँ निकट दृष्टि दोष है, ठीक है, शॉर्ट साइटनेस जिसको मायोपिया भी कहते हैं, लेकिन इस पर दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती। ध्यान रखिएगा, होता क्या है, अब ये आपका आंख है, ठीक है, ये आंख का आपका लेंस है, ये आपका पर्दा है। अब हमको पेन चेंज करना पड़ेगा, ठीक, पर्दा है। अब ध्यान रखिएगा होगा क्या, जब अब जो रेज आएंगी इस प्रकार से, अब ये रेटिना से पहले बना देती है भाई इमेज को। अब ये आपका रेटिना यहाँ पर है, ठीक, तो कहाँ से दिखाई देगा, ठीक। अब हमको क्या चाहिए, एक ऐसा लेंस चाहिए, ठीक, जो क्या करे, प्रकाश को फैला के यहाँ से यहाँ तक ले आए, ठीक। पहले में क्या करते थे, पीछे बनता था उसको यहाँ लाना था, अब हमको इस प्रकार का लेंस लाना है। अब ये महोदय ये लेंस क्या करेगा, अब इसी प्रकाश को थोड़ा सा डाइवर्ट करेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसी प्रकाश को ये क्या करेगा, ठीक, डाइवर्ट करेगा। किसमें कर दें डाइवर्ट हम, ठीक, कुछ प्रकार ये वाले में करते हैं। अब ध्यान रखिएगा, ये प्रकाश जब आया यहाँ से तो ये थोड़ा सा यहाँ से उठा के ले जाएगा, ठीक, और थोड़ा दूर में इसी में लेके जाएगा, इसी में दूर, और यहाँ से फिर इसका काम है इसको सिकोड़ना, लेकिन ऑलरेडी ये डिफरेंस मेंटेन कर चुका है। अब जो सीधा यहाँ पर डिफरेंस आएगा, कहने का मतलब आंख से पहले एक और लेंस का हम उपयोग करते हैं, अवतल लेंस का, जो प्रकाश की किरण को फैला देता है। फैलाने से क्या होता है, जब आंख पे जाएगा उसका काम सिकोड़ना है, तो सिकोड़ते समय ये जो है इस हिसाब से सिकोड़ता है, ठीक, कि वह जो है रेटिना पे उसका इमेज बन जाता है। तो ये इसका यूज हो गया। दूसरा ध्यान रखिएगा, दूर की, अच्छा, गाड़ियों को जो हेडलाइट में हम अवतल लेंस का उपयोग करते हैं, हेडलाइट में, हेडलाइट जहां पर लाइट लगा रहता है रिफ्लेक्टर के रूप में, देखिएगा इस प्रकार धंसा हुआ रहता है, उसी पे बल्ब लगा होता है, और वो जो है पूरा टॉर्च के समान, ठीक है, पूरा फोकस को, ठीक है, क्या करता है, कन्वे करता है, भेजता है। तो मोतियाबिंद में ध्यान रखिएगा, मोतियाबिंद नामक रोग में भी इसके निवारण के लिए डॉक्टर द्वारा इसको आंख में प्रयोग किया जाता है। जरा दृष्टि दोष, ये क्या होता है, ठीक, जरा दृष्टि दोष वृद्धावस्था में होता है, ध्यान रखिएगा, वृद्धावस्था में, ठीक। इसमें ज़्यादा लेंस का मतलब ये है, ठीक है, इसमें बाईफोकल लेंस का हम यूज करते हैं, बाईफोकल लेंस का, ध्यान रखिएगा, मतलब इसमें अवतल और उत्तल दोनों दर्पण का संयोजन होता है, जो कि वृद्धावस्था में होता है, प्रेस बायोपिया कहते हैं। एक होता है दृष्टि वैमनस्य, इसमें क्या होता है, जो क्षैतिज, ठीक है, जो वस्तु है या क्षैतिज चीज है या ऊर्ध्वाधर चीज है, ये ठीक से दिखाई नहीं देता है। क्षैतिज का मतलब इस प्रकार से हो गया, ऊर्ध्वाधर मतलब वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, ध्यान रखिएगा ये जो चीज़ें हैं, ठीक है, वो ठीक से दिखाई नहीं देती है। वर्टिकल और आपका देखिए ये आपका हो गया हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल मतलब खड़ी वाली चीज़ें, ये जो चीज़ें हैं ये ठीक से दिखाई नहीं देती, इसलिए इसके निवारण के लिए ठीक क्या होगा, दृष्टि वैमनस्य में ध्यान रखिएगा समस्या क्या होती है, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल के साथ साथ वर्टिकल, वर्टिकल चीज़ें इसमें देखने में समस्या रहता है। अब इसके निवारण के लिए ध्यान रखिएगा, इस समस्या के निवारण के लिए हम, ठीक है, क्या यूज करते हैं भाई, ठीक, सिलेंड्रिक अर्थात सिलेंडर के समान सिलेंड्रिक, सिलेंड्रिक लेंस का यूज करते हैं। आया समझ में, सिलेंड्रिक लेंस का, इस प्रकार का लेंस का, ठीक है, इस प्रकार के लेंस का यूज करते हैं। किसमें, ठीक, दृष्टि वैमनस्य में, एस्टिग्मेटिज्म में इसका यूज करते हैं। और इसी के साथ ये जो हम, ठीक है, लेंस का जो उपयोग पढ़ रहे हैं, हमारा ये जो सिलेबस है ये कंप्लीट हो जाता है। तो इस वाले सेशन में हमने अपवर्तन, परावर्तन के साथ साथ लेंसेज पे विशेष ध्यान दिया है, दर्पण पे विशेष ध्यान दिया है, क्योंकि हमारा जो सिलेबस जो है इसी का डिमांड करता है। ठीक है, चलिए इन दोनों का डिमांड तो नहीं कर रहा था, ठीक, लेंस से रिलेटेड ही है, लेकिन लेंस से रिलेटेड बीमारी से संबंधित इन चीज़ों का भी हमने चर्चा कर लिया। आशा करता हूं कि ये सेशन में जो चीज़ें हमने पढ़ाई हैं, जिन चीज़ों पे हमने चर्चा किया है, चीज़ें अवधारणाएं जो स्पष्ट हो गई होंगी आपके लिए, जो कि आपके परीक्षा के उपयोगी होगा। ठीक है, फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।